पचास प्रश्नों के समूह का पहला प्रश्न आपके सामने है। प्रत्येक प्रश्नों की बारी बारी से एक्सप्लेनेशन देखनी है। एक्चुअली वैसे तो संभव हो तो आपको पहले बनाना चाहिए। चलिए मौजूद हैं gyantu पर। नमस्कार, प्रारंभ करते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न आप देख रहे हैं कोडिंग डिकोडिंग का। शब्दों की कोडिंग संख्याओं से की गई है। निश्चित तौर पर इसमें डिजिटल वैल्यू और अपोजिट वैल्यू के इस्तेमाल होने की चांस है। जैसे इसने कहा है एट को लिखा ट्वेंटी, तो पहली पहली जो कोशिश होगी आपकी निश्चित तौर पर इसके डिजिटल वैल्यू से होगी। आप जब देखेंगे ये आसान सा लग भी रहा है ना, एक की वैल्यू एक और टी की वैल्यू ट्वेंटी। अब किस मैथमेटिकल ऑपरेटर का इस्तेमाल करेंगे आप कि ये ट्वेंटी हो जाएगा, तो ऑब्वियस आपका जवाब इनटू होगा। लेकिन ये बात सही है या नहीं, इसकी जांच करने के लिए दूसरा शब्द जो दिया है बी ई जी, इसके साथ हम लोगों को कुछ कार्रवाइयाँ करनी चाहिए। बी की वैल्यू दो, इसके मुताबिक फिर गुना का चिन्ह करेंगे E five and G seven. क्या यह इसका गुणनफल सत्तर आता है तो हमारी बात सही हो जाएगी। पाँच गुना दो दस और गुना सात बराबर ये वास्तव में सत्तर होता है। नेक्स्ट आप देखेंगे बैंक, बैंक का आपको जवाब देना है। हालांकि देखिए लिखने में हमको समय लग रहा है, आप तो बिना लिखे बनाएंगे। बी की वैल्यू दो, फिर ए की वैल्यू एक, एन की वैल्यू फोर्टीन और के की वैल्यू एलेवन। यहाँ से यहाँ तक तो अट्ठाईस मिले आपको। फाइनली गुना करना है ट्वेंटी एट इंटू एलेवन, बाकी आठ ग्यारह दो बाईस, तीन सौ आठ आपका जवाब हो जाता है, ऑप्शन नंबर डी। और ये कितने भी प्रकार से प्रश्न पूछे, कितना भी कठिन, ये एक्चुअल आसान ही होता है। अगला प्रश्न सीरीज कंपटीशन का प्रश्न आप देख रहे हैं। उससे पहले माफ़ कीजिएगा, इस प्रश्न में कुछ कमी है, पहले हम पूरा कर दें आपके इस कमी को, फिर आप बनाएंगे, थोड़ा सा ठहरेंगे। यहाँ पर आपको लिखना चाहिए I K J comma K N N M Q R M Q R again comma then not of interrogation. ये प्रश्न है, ये थोड़ा सा अधूरापन था इसमें। अब बनाइए, ऑब्वियस है आप डिजिटल वैल्यू भी रखकर बना सकते हैं, आपकी मर्जी। ये नाइन के एलेवन जे टेन या फिर eleven N fourteen N fourteen M thirteen Q seventeen और आर एटीन।
नौ में दो जोड़ा तो ग्यारह मिले, ग्यारह में दो जोड़ा तो तेरह मिले, आप तेरह में दो जोड़कर पंद्रह अर्थात ओ लाएंगे पहला ऑप्शन में। आप देखें पहला ओ इन दोनों में नहीं है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं। आप चाहें तो दूसरे करेक्टर की जांच ना करें क्योंकि इसी दोनों के आंसर होने की चांसेस है और दोनों समान है। तो लास्ट वाले की जांच करेंगे तो दस में चार जोड़ा चौदह, चौदह में चार जोड़ा अट्ठारह, अठारह में चार जोड़ेंगे तो बाईस, आखिरी करेक्टर भी होगा हमारा और इस आधार पर जवाब हम ऑप्शन नंबर ए देंगे। अभी पूरी जांच करनी चाहते हैं, करना चाहते हैं तो ये प्लस थ्री का मामला है, ये प्लस थ्री का मामला है, आप प्लस थ्री करते तो सत्रह तीन बीस हो जाता और जवाब ओ टी भी होता। लेकिन टी की जांच करना इस, इस परिस्थिति में ठीक नहीं था क्योंकि यही दोनों ऑप्शन होगा, ये पता चल चुका था हम लोग को, बात सही है ना, इन्हीं दोनों में, और दोनों के, दोनों का सेकंड करेक्टर टी ही है, तो फिर उसकी जांच क्यों करें, सीधा थर्ड की जांच करके जवाब दे दें। हम्म, अगला प्रश्न। अच्छा, आप फिर वही बात ऊपर नीचे लिखेंगे तो समय भी जाएगा, डायरेक्ट बनाने की कोशिश करनी चाहिए। ऐसे दोनों दिखाते हैं आपको करना क्या है, इसमें सीख लीजिएगा और इसके बाद जितना भी प्रश्न आएगा उसमें हम लोग डायरेक्ट बनाने की कोशिश करेंगे। S A T U R N को लिखा है J V Q, J V Q X W और डब्ल्यू। पहली बार में ये उन्नीस और दस दिखता है तो माइनस नाइनटीन है, तो जे में माइनस नाइनटीन थोड़ा अ-, अ-, अजीब ढंग का लग रहा है, नहीं? अच्छा, जरा डायगनली देखने की कोशिश करें तो एस की वैल्यू उन्नीस और डब्ल्यू की वैल्यू तेईस, चार जोड़ा है। ए की वैल्यू सत्ताईस होती है और डब्ल्यू की वैल्यू भी तेईस होती है। देखिए एस से डब्ल्यू आने में इसने प्लस फोर का काम किया, सत्ताईस और तेईस ये माइनस फोर का मामला है, फिर बीस और ये चौबीस, यानी यहाँ आप समझ गए प्लस फोर का मामला है, ये इक्कीस और ये सत्रह ये माइनस फोर का मामला है, अट्ठारह और बाईस ये प्लस फोर का मामला है, और फोर्टीन और टेन ये भी माइनस फोर का मामला है। अब यहाँ जांच करने की इसलिए ज़रूरत नहीं है कि यू इक्कीस प्लस फोर, अठारह चौदह माइनस फोर ये पकड़ा गया है, जो डायरेक्ट करने हम कह रहे थे। अब यहाँ पर करेंगे तो आइए ऐसे डायगनली पहले माइनस फोर करना है, तो अट्ठारह में आप चार माइनस करेंगे तो आपका जवाब एन होगा। एन से स्टार्ट होने वाला ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी नहीं है, इसको जांचने की कोई आवश्यकता नहीं। अब इसमें करना है प्लस फोर, तो पाँच जोड़ चार नौ आई हो जाएगा।
ये भी आंसर गया। अब आप चालाकी से क्या करें, इस पीएम और पीएम की जांच ना करें, एक दो तीन चार पांचवें करेक्टर की जांच करें, जवाब मिल जाएगा। एक दो तीन चार पांचवें करेक्टर की, तो उधर से पाँच गिरेंगे ना, एक दो तीन चार, पांचवें करेक्टर के साथ आपको करना क्या है, प्लस फोर करना है। यू में आप प्लस फोर करेंगे तो स्वाभाविक है पच्चीस वाई होगा और आपका जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये क्यू वाला खत्म हो जाएगा। वैसे पूरा जांचना चाहते हैं तो minus four plus four minus four plus four minus four और प्लस फोर के पूरे सीक्वेंस को आप मेंटेन करके देखें। लेकिन समझिए यहाँ पर पकड़ा ही गया, फिर कहते हैं कि इनकी भी जांच करो, तब दो समय जाएगा। आपने जैसे ही देखा कि भाई आप देखिए एस डब्ल्यू डायगनली सेट हुआ, ऐसे तो सेट हुआ नहीं था, तो प्लस फोर करता, या आप कह सकते थे एस और डब्ल्यू के बारे ऐसे सुनिएगा, एस के बाद टी यू भी को छोड़कर, तीन को छोड़कर डब्ल्यू कहा गया है, तो हम लोग भी जे के बाद, जे के बाद लास्ट वाली बात कर रहे हैं, जे के बाद के एल एम छोड़कर एन जवाब देते हैं हम लोग। नहीं, ये जवाब गड़बड़, तो हम लोग का जवाब गड़बड़ है, तब ये होगा एन होगा, नहीं। और फिर यू, यू के बारे सेकंड के बारे देखें आप तो इसमें माइनस फोर, चलो उसमें माइनस फोर ही कर लेते हैं। I third character T U V W छोड़कर एक्स, तो आई के बाद जे के एल छोड़कर एम, नहीं, इस प्रकार आप जवाब दे सकते थे। मौखिक भी अपनी बात है, ध्यान दे देंगे कैसे जवाब देना है, मौखिक जवाब दिया जा सकता है। हाँ जी विनोद जी नमस्कार। विनोद जी बहुत दिनों के बाद मुलाकात हुई है आपसे। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। आसान सा प्रश्न है, न्यूमेरिकल सीरीज का मामला है, ये आसान होता ही है, नहीं और देखते ही बनता है, इतनी प्रैक्टिस तो हुई होगी। एक दो छः चौबीस, इसमें ज़्यादा समय लगाना नहीं, चूँकि आप देख रहे हैं संख्याएं चूँकि बढ़ रही हैं और संख्याएं बढ़ेंगी तो जोड़ और गुना की ही संभावना है, लेकिन यहाँ पर हमने देखा है गुना टू, आगे की ओर ऐसे देखेंगे आप, यहाँ पर गुना थ्री, यहाँ पर इंटू फोर है ना, ऐसा इंटू फाइव, इतना देर क्या करना भाई, सीधे छः से गुना करना, बारह छः बहत्तर, यानी जवाब हमारा सात सौ बीस हो जाएगा। Option number, option number B, option number B.
आइए इस प्रश्न पर काम करते हैं। एक तीन छः। अब अगर मान लीजिए कि यह प्रश्न एक बार में नहीं पकड़ा रहा है तो इसका उपाय हम लोग निकाले थे कि इसको खींचेंगे, आगे की ओर बढ़ेंगे। खींचने का मतलब कई चरणों में, जैसे वन थ्री सिक्स। हालांकि ये क्वेश्चन देखते ही आसान सा लग रहा है, दस और पंद्रह ने तो बेजोड़ की मदद भी की है आपको प्लस फाइव से। यहाँ पर आप देखेंगे प्लस टू सही है, प्लस थ्री, ये प्लस फोर, ये प्लस फाइव और आगे चलकर प्लस सिक्स होगा और पंद्रह छः इक्कीस आप जवाब देंगे। यहाँ पर आप देखेंगे सीक्वेंस बिल्कुल मेंटेन चल रहा है, इसलिए इसको तो जवाब होना ही पड़ेगा। इक्कीस आपका परफेक्ट जवाब हो जाता है, नहीं। हम्म अब नाइट वॉकर, देखिए एक बड़ा सा शब्द दिया हुआ है, इन शब्द की शब्द के लेटर की की मदद से आप कौन सा कौन सा नहीं बना सकते। तो टॉकर आपको एक एक करके जांच करनी होगी। Talker T A L K E R, T ढूंढते हैं, T A L, T A L मिल गया, के ई आर हाँ मिल गया। तो ये मिल गया तो ये नहीं बनाया जा सकता, सॉरी बनाया जा सकता है। और जवाब देना है नहीं बनाया जा सकने वाला। वालर, डब्ल्यू ए, डब्ल्यू मिला, ए मिला, अच्छा इसमें एल दो चाहिए, वालर बनाना है तो दो चाहिए, एक एल तो मिल गया, दूसरा मिल ही नहीं रहा है, यानी यही आंसर हो जाएगा, ये नहीं बनाया जा सकता है। ठीक है, अभी हम लोग चूँकि प्रैक्टिस कर रहे हैं तो जांच कर लें। ये वाला tailor, T A I L E R, देखिए बनाया जा सकता है, ये ये जांच रहे हैं, एक्चुअल जवाब तो आ चुका है हमारा। विनर आप करेंगे तो डब्ल्यू आई हो गया, एन ई आर ढूंढना है, एन मिल गया, ई मिल गया और आर मिल गया। आप देखिए आपका आंसर जो है वालर W A L L E R इसलिए होता है क्योंकि वालर बनाने के लिए आपको दो एल की आवश्यकता थी, तब जबकि मौलिक शब्द में दो एल मौजूद नहीं था। हम्म देखिए प्रश्न के आते ही Reasoning के प्रश्न की एक खासियत है, जैसे ही Reasoning का प्रश्न आपके सामने आता है तो वो कुछ हिंट्स दे ही जाता है आपको। क्या हिंट्स दे रहा है ये देखने वाली बात होगी। चार, चार दूनी आठ दो दस, एक मोटा मोटी मान रहे हैं, वो हो ना हो वो तो बाद की बात है भाई। Thirty eight not of interrogation then one fifty. अगर कोई भी विधि से ये नहीं तैयार होगा तो फिर आगे खींचेंगे और क्या। चार में छः जोड़ा है, फिर आप देखेंगे अट्ठारह जोड़ा है, फिर देखेंगे बीस जोड़ा है, यह भी एक प्रक्रिया चल रही है। आ, ऐसा करते हैं एक प्रक्रिया आई है तो करके देखते हैं। हालांकि आप देखेंगे चार दूनी आठ दो दस, दस दूनी बीस में दो गया, फिर अठारह दूनी छत्तीस अड़तीस, संबंध है छत्तीस और अड़तीस का, तो वो भी आप चेक कर सकते थे। आप चार ऐसा करते हैं, ऊपर लिखते हैं इसको, चार दूनी आठ जोड़ दो, एक तो मामला ये हुआ दस का, और दस से बीस होने में दस दूनी बीस में दो गया अठारह, फिर अठारह दूनी छत्तीस में दो जोड़ा है। देखिए इंटू टू तो सभी जगह फिक्स हम लोगों को दिख रहा है। अब अड़तीस से यहाँ पर लाने के लिए एलिमेंट के एलिमेंट के लिए इंटू टू तो करना है, प्लस माइनस प्लस और माइनस टू करेंगे तो सीक्वेंस मेंटेन हो जाएगा। तो अड़तीस दूनी छिहत्तर में दो चला गया चौहत्तर। अब इस 150 को अगर हम संतुष्ट कर लेते हैं कैसे, इंटू टू प्लस टू से, तो सत्तर दूनी हो गया एक सौ चालीस, आई हो गया चार दूनी आठ, एक सौ अड़तालीस, दो एक सौ पचास, ये सेटिस्फाइड है तो चौहत्तर हमारा आंसर है। मान लीजिए किसी को हो सकता है कि ये into two plus two into two minus two आदि वाला मामला समझ में नहीं आए, उस स्थिति में वो लेकर बढ़ने की कोशिश करेगा। इसको मिटाने की कोशिश करें थोड़ा, है ये तो इससे पूरा ही मिट जाएगा, छोड़िए ऐसे। तो वो यहाँ क्या करेगा, आप यहाँ देखेंगे, यहाँ पर उसने देखा प्लस सिक्स, ठीक है, यहाँ पर देखा उसने प्लस एट और यहाँ पर देखा प्लस ट्वेंटी, फिर यहाँ पर कुछ ना कुछ तो प्लस होगा, अगेन कुछ ना कुछ प्लस होगा। अब इसकी जांच करना चाहेंगे हम तो यहाँ पर वो देख रहा है छः के बाद आठ दो जोड़ा है, नहीं यहाँ छः जोड़ा फिर आठ जोड़ा, यहाँ पर क्या हुआ भाई, सीधा बारह जुट गया है, दस बढ़ाकर तो दस बढ़ गया, यहाँ पर छः बढ़ा और यहाँ पर आप देखेंगे आठ बढ़ा, तो ठीक है चलो यहाँ दो बढ़ा है, लेकिन यहाँ जब अट्ठारह के बाद अड़तीस हुआ है तो बीस हुआ है, तो यहाँ प्लस ट्वेल्व। अब वो दिमाग लगाएगा दो के बाद बारह हुआ मतलब दस बढ़कर दस बढ़ा है, तो हम भी दस बढ़ाएं तो बाईस, बाईस बढ़ा दें तो बीस में बाईस बढ़ाएंगे बयालीस, बयालीस करते हैं तो अड़तीस और बयालीस, बयालीस कितने हो जाते हैं, अस्सी हो जाते हैं। मामला एक अस्सी का भी हो रहा है, लेकिन फिर जो बयालीस बढ़ाए फिर बासठ भी बढ़ाकर वन फिफ्टी आपको ये करना था, तो आप चेक करना शुरू करेंगे। सीरीज कॉम्प्लीशन है तो जैसी जैसी आधार बनती है वो आप आधार पर काम करना शुरू कीजिएगा। एक बार और थोड़ा सा करते हैं हम लोग, देखते हैं चार, दस। इसको चौहत्तर को सेटिस्फाई कराते हैं, क्यों करा रहे हैं समझिएगा। थर्टी एट आपका सेवेंटी फोर है और एक सौ पचास, ये पता है लेकिन हम लोग ढूंढेंगे अभी थोड़ा सा। क्या ये सीक्वेंस क्लियर होता है कि नहीं? भाई चार में छः जोड़ा तो दस, दस में फिर दो आठ किया है, यहाँ बीस किया है, यहाँ निकालिए चौदह में आठ गया छः और पाँच में तीन गया दो, ठीक है। और फिर यहाँ पर देखेंगे दस में चार चला गया छः, चौदह में छः, सेवेंटी सिक्स। यहाँ कोई यहाँ सीक्वेंस मिल रहा है कि नहीं? Plus two plus twelve plus six plus forty, नहीं कोई सीक्वेंस नहीं मिल रहा है, यानी into two plus two into two minus two वाली बात ही हमारी सही हो जाती है। कोशिश सब करनी है, संख्याएं बढ़ रही तो लेकर चलना होगा, खींचने वाली प्रणाली जो कह रहे थे। अब इसको तो हम कोशिश करेंगे कि आप मौखिक बनाए, वैसे मर्जी आपकी, ठहरिएगा पूरा लिखने दीजिए, ऊपर नीचे दो भागों में है तो परेशानी होगी। एक्स सी ए है, W D J sorry Z है, U F X R I U N M Q N M Q, रुक जाएंगे थोड़ा सा। क्या ये अगर याद है आपको x की वैल्यू 24 इसकी 23, आप वैल्यू पुट मत कीजिएगा, आप मौखिक उसको पुकारिएगा। 23, u की वैल्यू 21, r की वैल्यू 18, n की वैल्यू 14। अब यहाँ देखने की कोशिश करनी है भाई, ये माइनस वन है, ये माइनस टू है, ये माइनस थ्री है, ये माइनस फोर है। ऑब्वियस है पहला करेक्टर माइनस फाइव पर आएगा, माइनस फाइव और चौदह में नौ घटाएंगे तो क्या, अब देखिए एक बार जांच कर लेते हैं हम लोग। चौबीस तेईस माइनस वन सही है, तेईस इक्कीस माइनस टू मानेंगे बात, इक्कीस अट्ठारह माइनस तीन, अट्ठारह चौदह माइनस चार और यहाँ पर आप करेंगे माइनस पाँच, यानी चौदह माइनस पाँच, चौदह माइनस पाँच नौ, नौ मतलब आई। पहला करेक्टर आई है या नहीं ये जांचना होगा हम लोगों को। तो हम लोग देख रहे हैं दो, दो ऑप्शन में तो आई है नहीं, वो होगा नहीं, छोड़ दीजिए। अब दूसरा करेक्टर, चूंकि दोनों आंसर होने वाले ऑप्शंस का दूसरा करेक्टर अनलाइक है, अब इस बार जांच पूरी हो जाएगी। तो इस जांच को थोड़ा सा सरल करते हैं। सी के बाद डी, समझिएगा सी के तुरंत बाद डी है, डी के बाद एक छोड़ के ई छोड़कर, ई छोड़कर एफ है। फिर आप देखेंगे जी और एच छोड़कर आई है, ठीक है, दो छोड़कर है। आई के बाद एम क्यों है, जे के एल, तीन छोड़कर एम है। और अब आपका जो आंसर होगा एम के बाद एन ओ पी और क्यू छोड़कर आर होगा, और I R वाला आंसर एक है आपका ऑप्शन नंबर सी। जवाब यहीं पर हो जाता है।
यही जवाब देकर आपको हट जाना चाहिए, अगले प्रश्न की ओर बढ़ जाना चाहिए। नहीं, अब देखते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन क्या है। अच्छा, ये जो तार्किक क्रम या जिसको सार्थक क्रम हम लोग कह रहे हैं, इसके बारे आपको बताएं कि असेंडिंग ऑर्डर भी, असेंडिंग ऑर्डर का जो क्रम होगा बढ़ते क्रम का, वह भी आंसर हो सकता है और घटते क्रम का, दोनों। ऑप्शन ने किसको सपोर्ट किया है ये सबसे बड़ी बात है। इसको थोड़ा सा यहाँ लाइए तब पता चलेगा, है ना। है दुनिया, Mumbai, gateway of India, Asia, Maharashtra, Bharat. अगर आप एक क्रम से चलेंगे, अभी आप ऑप्शन को ना देखें तो इसमें से सबसे छोटा मुंबई, ठीक है, मुंबई, मुंबई कहाँ है? महाराष्ट्र में। तो चलिए मुंबई के बाद महाराष्ट्र, मुंबई महाराष्ट्र के अंदर, ये महाराष्ट्र कहाँ? ओहो, गेटवे ऑफ इंडिया पहले लेना चाहिए, गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में, मुंबई महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र कहाँ? छः नंबर भारत में, भारत कहाँ? एशिया में, और एशिया कहाँ? वर्ल्ड में। एक, ये एक क्रम हुआ three two five six four. कैसे? बढ़ते क्रम में। अगर घटते क्रम का भी हो सकता था ना, दुनिया में, दुनिया में एशिया, एशिया में भारत, भारत में महाराष्ट्र में मुंबई और मुंबई में गेटवे ऑफ इंडिया, ये तीन नंबर। देखिए यह क्रम भी रियल ऑर्डर है और यह क्रम भी रियल ऑर्डर है। अब ऑप्शन में दोनों में से कौन सा दिया है, कोई एक ही देगा। तो three two five, three two five six four one, three two five six four one, option number D. तो कोई आवश्यक नहीं कि यही क्रम एकमात्र आंसर होगा, ये दोनों ही क्रम, या तो बढ़ते क्रम का आंसर या तो घटते क्रम का, दोनों में से कोई भी आप दे सकते हैं। आइए इस प्रश्न को देखते हैं। यह शब्दकोश पर, पर आधारित प्रश्न है, तो स्वाभाविक है समान स्थान पर समान वर्ण की जांच नहीं करते, समान वर्ण पर असमान वर्ण की जांच होती है, और ये ऑप्शन गलत है। ये कहा है शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित कीजिए, यानी इस ये वास्तविक अनुक्रम पूछ रहा है आपसे, क्रम कह लीजिए, वास्तविक अनुक्रम कह रहा है। एक्चुअली ये रियल ऑर्डर ढूंढ रहा है। रियल ऑर्डर यानी वो जैसे जैसे आता है वैसे वैसे आप जवाब दें। अब आप देखेंगे ये एम ओ से शुरू है, एम से तो सभी शुरू हैं, एम के बाद क्या है, यहाँ ओ, यहाँ ए, यहाँ ओ, यहाँ ए और यहाँ ए। एम के ठीक बाद आने वाले वर्णों में ये कॉन्ट्राडिक्शन है, ए और ओ का, ये भिन्नता है उसमें।
तो अगर ए ओ की बात करेंगे, देखिए अल्फाबेटिकल ऑर्डर पर सजा होता है आपका डिक्शनरी वर्ड, तो ए पहले आएगा कि ओ, ये सबों को पता है कि ए आएगा। हाँ जी जानवी जी नमस्कार। आइए डिक्शनरी वर्ड का प्रश्न चल रहा है, तो हमारा क्या कहना था कि एम के बाद ओ, एम के बाद ए, एम के बाद ए, एम के बाद ओ, एम के बाद ए। तो दो असमान वर्ण आए ए और ओ, हम लोगों को पता है पहले ए वाला आएगा तब ओ वाला आएगा। इसका मतलब हुआ पाँच नंबर ए वाला है, ये भी ए वाला है और ये भी ए वाला, ये तीनों आ जाएंगे तब वो ओ वाला आएगा। तो ऑब्वियस है ये तीनों एक, दो और तीन नंबर पर कब्जा करेगा। अब इसी तीनों पर फोकस करते हैं। मंकी और मोबाइल को थोड़ी देर के लिए छोड़ देना होगा हम लोगों को, क्योंकि एम ओ वाली मा, ओ वाला मामला है। हम लोगों को एम ए को पहले व्यवस्थित करना है। एम ए एन ध्यान से देखिएगा, एम ए एन है ना, M A N M A S, हमने क्या कहा था, ये तीनों एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर पर कब्जा करेंगे। तो M A N, M A N और एम ए एस, तो एन एन वाला आएगा, एस वाला जाएगा तीन नंबर पर, यानी पांचवा जो होगा यहाँ रखिए, ये तीन नंबर पर जाएगा अनुक्रम पर। अब इन दोनों की बात करेंगे तो मैंडेटा, M A N D A, M A N D A same है। अब बताइए आर पहले कि टी पहले? ऑब्वियस है आर पहले, तो सबसे पहले तीसरा आएगा तब दूसरा आएगा। एक ये वास्तविक क्रम अभी तक आया। अब ढूंढना है मोबाइल और मंकी में पहले कौन आएगा, जो चौथे और पांचवें पोजीशन पर कब्जा जमाएगा। एम ओ एन के और सॉरी यहीं पहले ही हो गया, एम ओ के बाद एन, एम ओ के बाद बी, बी वाला पहले और एन वाला बाद में। आपका जवाब वास्तविक अनुक्रम जो रियल ऑर्डर है वो three two five one four होगा। आ गया था जवाब क्या पहले से? ओ जवाब नहीं आया था। जवाब देने की कोशिश करें आप सभी लोग, जवाब देंगे तो बेहतर है। हम्म, ये फॉर्मेशन ऑफ वर्ड का प्रश्न है और आसान सा प्रश्न है। नीचे दिए गए विकल्पों के वर्णों पर ध्यान देना है और आपको देखना है कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता है, यानी इस बड़े शब्द से। आप जब पॉइज बनाना चाहेंगे तो P O I S E सारे वर्ण मौजूद हैं, ये नहीं बनाया जा सकता, सॉरी बनाया जा सकता है लेकिन जवाब देना नहीं बनाया जा सकता। सेशन बनाते हैं भाई, इस सेशन में एस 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 तीन बार चाहिए, तीन बार है, ई है या नहीं? बिल्कुल है। फिर आई ओ एन भी है, ये भी नहीं बनाया जा सकता है, में नहीं मिलेगा क्योंकि ये बनाया जा सकता है। चलिए यहाँ ढूंढते हैं ओ, ओ तो मिल गया। आप ध्यान से देखिए इस कैरेक्टर को, बी, बी नामक अक्षर, बी नामक वर्ण दिए गए मौलिक शब्द में मौजूद नहीं है, अर्थात यह नहीं बनाया जा सकता है। जवाब यही देना था कि कौन सा नहीं बनाया जा सकता है और आपका जवाब सही हो जाता है।
चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। कोडिंग डिकोडिंग का प्रश्न है, आप सभी बनाने की कोशिश कीजिए। डिस्कशन का मामला देखिए, जब आप प्रैक्टिस सेशन में भाग लेते हैं तो प्रत्येक प्रश्न का कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ आप करें और देखिएगा कैसे इसमें इस्तेमाल करेंगे हम लोग। हमको लिखने दें, पहले आप लिखने दें, क्या दिमाग में चलेगा हमारी एग्जामिनेशन हॉल में हमारे अभ्यर्थियों का, वो दिखाते हैं आपको कैसे आसानी से कम समय में कम काम कर आप कैसे जवाब देंगे। ये चुनौती होती है हम लोगों के पीछे। अच्छा आ जाइए Q D F Z H M R, जिस चीज़ को हम यहाँ पर लिख रहे हैं ये एक्चुअल आपके प्रश्न पत्र या स्क्रीन पर लिखा होगा। तुरंत ट्राई करना है हम लोग को। पहली बात हम लोगों को दिख रहा है 18 को 17 कहा है, ऐसा प्रतीत हो रहा है, तो हम लोग P को जल्दी से माइनस वन करके P का माइनस वन करेंगे तो स्वाभाविक है O होगा, और आप देखेंगे एक ही ऑप्शन है, यहाँ जवाब दिया जा सकता था, आगे की जांच करने की आवश्यकता नहीं थी। वैसे फाइव फोर भी माइनस वन का उदाहरण था, तो 18 में माइनस वन करेंगे तो 17 क्यू, अब तो जांच की कोई आवश्यकता है ही नहीं, आंसर यही होगा। मान लीजिए आर को आर को क्यू कहा, यह माइनस माइनस वन के आधार पर हमने पता किया है एग्जाम में, लेकिन जब वहाँ यहाँ के जिससे पूछा उसको जब माइनस वन करते हैं तो वह ऑप्शन नहीं मिलता है, तो यानी उस समय आपको अपनी प्रणाली बदल देनी चाहिए। इसलिए प्रत्येक कैरेक्टर पर काम करने के बाद, प्रत्येक लेटर पर काम करने के बाद निश्चित तौर पर एक बार आप ऑप्शन की ओर जाएं। क्या आपके द्वारा किया गया पहला कार्य ऑप्शन सपोर्ट कर रहा है? अगर कर रहा है तो ठीक, नहीं तो वहाँ से हट जाना चाहिए हम लोगों को। आगे आइए, अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे तो अगला प्रश्न भी कोडिंग डिकोडिंग का है और यह आंखों का कमाल है, आप देख रहे होंगे, अगर प्रश्न को गौर से देखा जाए तो आसानी से जवाब दे देंगे। जवाब देने की कोशिश कीजिए, कोशिश कीजिए कि आप जवाब दे पाएँ इसका, विलंब ना करेंगे जवाब देने में, जितनी जल्दीबाजी हो। आप देखेंगे यहाँ पर, क्या मेरा कहना सही है कि ब्रिंजल को इसने रिवर्स ऑर्डर में लिखा है? ब्रिंजल के सभी कैरेक्टर को इसने रिवर्स ऑर्डर में लिखा है, उल्टे क्रम में लिखा है। तो लेडी फिंगर को उल्टे क्रम में लिखेंगे हम लोग, तो ऐसे करते हैं ना, ऐसे लिखते हैं R E G N, R E G N, नज़र रखना है आपको यहाँ पर आर ई जी एन, ये नहीं है, इसको हटा दीजिए, आर ई जी एन हो गया, I F Y, I F Y और कुछ मिला, ये भी नहीं होगा answer, R E G N I यही आंसर होगा। आप जैसे जैसे थोड़ा थोड़ा काम करें ना, तुरंत ऑप्शन की ओर नज़र रखें, इससे फ़ायदा क्या होगा कि कुछ करेक्टर पर काम करने के बाद आपका आंसर मिल जाएगा। थोड़ा सा काम करेंगे एक दो लेटर पर, उसके बाद ऑप्शन पर नज़र डालना जरूरी होगा।
हम्म आगे आ जाइए। आप लोग जवाब नहीं दे रहे हैं, आप लोग जवाब देंगे तभी तो पता चले भाई कि आप बना पा रहे हैं कि नहीं। जवाब दें आप। इसकी सेटिंग करें, एक पांच गेंदों को एक दूसरे के ऊपर सजाना। हालांकि इसको तो सीटिंग अरेंजमेंट का प्रश्न आप सभी कहते हैं। आप जवाब देने की कोशिश करें, सजाने की कोशिश करें। L one, L two, L three, L four, L five को एक दूसरे के ऊपर सजाना है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तो सजाने की कोशिश करें ना, समय देते हैं आपको, जवाब दीजिए और समय रहते जवाब देंगे तो फायदा। पांच गेंदों को मेरी सलाह माने, जब भी सीटिंग अरेंजमेंट बैठने की व्यवस्थीकरण को आप जैसे ही सेट करने की कोशिश करते हैं, उसके अनअरेंज डेटा को अरेंज करना चाहते हैं, तो इस बात को ध्यान रखिएगा कि आप एक लाइन जैसे ही वो कहे आप उस पर काम करें। इसने कहा पांच गेंदों को एक दूसरे के ऊपर सजाना है, बस इस पर आप क्या समझते हैं? आप समझते होंगे कि पांच गेंदों को ऐसे ऐसे एक दूसरे के ऊपर ऐसे सजाना है, यानी यह क्रम होगा सजाने का। तो इस लाइन पर जो भी रफ या फेयर वर्क बनता है वो काम कर लेना है, कर लिया गया। चलिए दूसरा लाइन है एल वन एल फाइव के ठीक ऊपर, तो एल फाइव के ठीक ऊपर एल वन होगा, यानी इन दोनों के बीच में किसी और को बैठने की गुंजाइश नहीं है। ये है, हम कह रहे हैं वो दस पंक्तियों का प्रश्न पूछा, वो बारह पंक्तियों का प्रश्न पूछा, कोई लेना देना नहीं है। आपको ध्यान क्या देना है कि एक प्रश्न पढ़ें और उस पर कुछ काम करें आप। एल वन एल फाइव के ठीक ऊपर है और, और का मतलब सब्जेक्ट नंबर वन यानी एल वन, एल फोर के ठीक नीचे है, एल वन एल फोर के ठीक नीचे है, यानी इन दोनों के बीच में भी किसी को बैठने की अनुमति नहीं होगी। या आप दूसरी भाषा में कह सकते हैं कि एल फोर, एल वन और एल फाइव लगातार की तीन सीटों को ऑक्यूपाई करेंगे। अब आइए एल टू एल थ्री के ठीक ऊपर है, एल टू एल थ्री के ठीक ऊपर है, यानी इन दोनों के बीच में भी बैठने की किसी की गुंजाइश नहीं होगी। छात्रों आप देख रहे होंगे ये दोनों रफ वर्क तैयार हो रहे हैं। अब हम लोग इन दोनों को मर्ज करने वहां ले जाएंगे और, और का मतलब सब्जेक्ट नंबर वन यानी L two, L two F five के ठीक नीचे है, एल टू इसके ठीक नीचे होगा और एल टू के नीचे पहले ही एल थ्री रफ वर्क हो गया है। आप देखेंगे वहां ले जाने की जरूरत भी नहीं है, वो सज चुका है। सजने का एक क्रम है तो लिख लीजिए L four then L one L five L two और एल थ्री। प्रश्न है एल टू के ऊपर कितनी गेंदें हैं? आप देख लें एल टू के ऊपर तीन गेंदें हैं। जवाब दीजिए ऑप्शन नंबर सी। नहीं, जवाब दिए थे।
हम्म चलिए ठीक, एक प्रश्न आ गया, म्यूचुअल रिलेशन का प्रश्न है। इसमें संयोजक और एवं तथा किंतु परंतु लेकिन बल्कि यद्यपि बावजूद आदि का इस्तेमाल हो सकता है, आपको तैयार रहना होगा। मोहिनी नीता से लंबी है, क्या कहेंगे आप? अब तो भाई मोहिनी किससे? नीता से लंबी है, ये रही नीता से लंबी। अब हम मार्कर रखते हैं, अगर यहाँ पर मार्कर रखे हैं तो इसको आप नीता से छोटी कहेंगे, यहाँ पर अगर हम रखें तो आप कहेंगे ये नीता से बड़ी और मोहिनी से छोटी, ये मोहिनी के बराबर और ये मोहिनी से बड़ी। ये बात तो आप समझ रहे हैं। फिर से देखें, अगर यहाँ मार्कर रखते हैं कि यहाँ कोई बंदा सेट हो तो वो मोहिनी से बड़ा, यहाँ रख दें अगर तो मोहिनी के बराबर, ये बीच वाला हिस्सा मोहिनी से छोटा और नीता से बड़ा, और वो नीता से भी छोटा। फिर इसने कहा है मोहिनी नीता से लंबी है, लेकिन, लेकिन का मतलब सब्जेक्ट नंबर वन मोहिनी, मोहिनी सरिता से छोटी नहीं है, मोहिनी सरिता से छोटी नहीं है, इसका एक ही मतलब होता है कि मोहिनी सरिता से बड़ी है, तो सरिता की पोजीशन यहाँ हो सकती है, सरिता से छोटी नहीं है, सरिता से बड़े और बराबर होने की संभावना है। इसको देखिए, बड़ा सुंदर सा प्रश्न है, छोटा प्रश्न है लेकिन थोड़ा सा प्रश्न परेशान कर सकता है। फिर कह रहा है मोहिनी हेमा से छोटी है। अच्छा, सरिता और मालिनी का कद बराबर है, सरिता और मालिनी का कद बराबर है, ये दोनों बराबर। भाई शालिनी हो या मालिनी हो या सरिता, वो मोहिनी के नीचे ही रहना है, मोहिनी से छोटा ही होना है, तभी मोहिनी हेमा से भी छोटी है, यानी हेमा सबसे बड़ी हो जाएगी। और इन दोनों की स्थिति अब यहाँ ध्यान से देखेंगे, प्रायः लोग समझते हैं कि इन दोनों की पोजीशन मोहिनी से छोटी है। इसको गंभीरता से देखिए, इसको गंभीरता से देखिए। और जब कहेगा इनमें से दूसरा सबसे लंबा कौन है तो मोहिनी आप जवाब देने की कोशिश करेंगे, ये जवाब सही है या नहीं चेक कर लीजिए। इसने कहा था, उस लाइन को याद रखिए, मोहिनी लेकिन सरिता से छोटी नहीं है, मोहिनी सरिता से छोटी नहीं है। देखिए बड़ा और छोटा या बराबर रिश्ते तीन ही होते हैं। उसने कहा था छोटी नहीं है, छोटी नहीं है, इसका मतलब या तो बराबर हो सकती है या तो बड़ी हो सकती है, दोनों संभावनाएँ बचती हैं। तो मोहिनी से ये दोनों छोटी भी हो सकती हैं और मोहिनी के ये बराबर भी हो सकती हैं। तो सेकंड पोजीशन पर या तो मोहिनी या तो सरिता या तो मालिनी, तीन तीन की पोजीशन बनती है और आप परफेक्ट जवाब नहीं दे पाएंगे, इसलिए आपको जवाब देना होगा कैन नॉट बी डिटरमाइंड।
नहीं। अब एक संख्या श्रृंखला है, न्यूमेरिकल सीरीज है, इस पर ध्यान दें। बाएं से दाएं चलने का गुण है। ओहो, सबसे पहले ही नॉट ऑफ इंट्रोगेशन है। देन 55, 56, ये 64, देन 91। यहाँ ढूंढना है सबसे पहले। ना ना ना, ये गलत हो गया, ठहरिए, ये नॉट ऑफ इंट्रोगेशन कुछ और था। प्रश्न दो पंक्तियों में विभक्त है, इसलिए प्रॉब्लम हुई। 56, 64, 91, प्रश्न का आधा हिस्सा, कुछ हिस्सा यहाँ भी है। 155 और नॉट ऑफ इंट्रोगेशन। जवाब देने की कोशिश करें। आपस में उलझे हुए हैं आप लोग, है ना। प्रश्न का जवाब दीजिए, प्रश्न का जवाब दीजिए, फिर बातें भी करेंगे, दोनों काम होना चाहिए ना। यहाँ पर प्लस वन है, ये साफ दिखा हम लोगों को। यहाँ प्लस एट, ये भी साफ दिखा। अब इतना दिखने के बाद चूंकि देखिए जो अभ्यर्थी अच्छे होते हैं उनको संख्याओं की बड़ी ज़बरदस्त पहचान होती है, वो पहली बार में ये जरूर सोच रहे होंगे कि ये दो का क्यूब है, क्या यहाँ पर सत्ताईस जोड़ा है क्या? ये सबसे बड़ी बड़ी मजे की बात। साठ बीस अस्सी सात सतासी चार बिल्कुल सही है। अब तो यहाँ पर साफ क्लियर होता है कि ये वन का क्यूब, ये दो का क्यूब और ये तीन का क्यूब। आपको किसी भी सीरीज को खींचना है, देखिए सीरीज ही एक ऐसा चैप्टर होता है जिसका प्रश्न बनना ही बनना है, और कोई भी अभ्यर्थी अगर सीरीज के प्रश्न को छोड़कर आता है तो ये बेमानी है। आपको नहीं छोड़ना है, आपको प्रैक्टिस करनी है। नहीं हम्म आगे क्या है भाई, तीन का क्यूब चार का क्यूब होगा, चौंसठ जोड़ा है कि नहीं चेक कर लें, चार एक पाँच नौ छः पंद्रह बिल्कुल सही, चार का क्यूब। नेक्स्ट पाँच का क्यूब आप जोड़ दें, यहाँ पर वन ट्वेंटी फाइव, तेज गति में जोड़ेंगे भाई, एक सौ पचास और एक सौ बीस हो गए दो सौ सत्तर, उधर पाँच पाँच दस, दो सौ अस्सी। आपका परफेक्ट जवाब ऑप्शन नंबर सी दो सौ अस्सी हो जाता है। हम्म आप लोग आपस में बात कर रहे हैं, कुछ जवाब भी दें, आपस में उलझे हुए हैं आपस में, है ना, कुछ जवाब दें भाई। एक सीरीज का प्रश्न आ गया, बड़ा लंबा चौड़ा, संख्याएं बड़ी लंबी चौड़ी मिली हैं और धीरे धीरे घट गई हैं, मामला क्या है भाई? सौरभ जी और कौन कौन लोग जुड़े हुए हैं उन लोगों को थोड़ा सा जवाब देना चाहिए, है ना। आपस में ही उलझे हुए हैं। Two eight three ninety four then thirty one then ten then not of interrogation. हालांकि संख्याएं निरंतर घटती घटती क्रम में हैं, घट रही हैं।
जल्दी जवाब देने की कोशिश करेंगे। अगर मान लीजिए घटते क्रम का प्रश्न नहीं पकड़ाता है तो वापस लौट जाए, रिटर्न आए, रिवर्स ऑर्डर में आए भाई, ये तो पकड़ा जाएगा ना। ये देखिए, अगर मान लीजिए इधर से पकड़ना मुश्किल है, दस या तीस एक इकतीस, ये तो बड़ी आसानी से पकड़ाता है, ये बड़ी आसानी से पकड़ाता है। ये भी आप देखेंगे तो गुना तीन, ninety three, ninety three plus one, ninety four, ये भी यहाँ इंटू थ्री प्लस वन। देखिए हम राइट टू लेफ्ट आ रहे हैं, जाना चाहिए लेफ्ट टू राइट। वैसे एक घटाकर आप करते, एक घटाकर भाग देते तीन से, तो यहाँ पर अगर आप रखें तीन, तीन गुना तीन, नौ प्लस एक दस, आपका जवाब तीन हो जाता है या नहीं। इधर से जाते तो पहले एक घटाओ तीन से भाग दो, फिर एक घटाओ तीन से भाग दो, एक घटाओ तीन से भाग दो, प्रोसेस तो वही होती, लेकिन छोटे से बड़ी की ओर जब आप जा रहे थे तो ये थोड़ा सा आसान आपको हो जाता कैलकुलेशन करने में, इसलिए ऐसा कह रहे थे। अगली बात देखें, एक प्रश्न आपके सामने है कोडिंग डिकोडिंग का, उम्मीद करेंगे कि आप जरूर बनाएंगे। वन जीरो सेवन, ये क्या लिख रहे हैं, डायरेक्ट भी बना सकते हैं, अपनी मर्जी है, डायरेक्ट बन जाता है तो बना दीजिए डायरेक्ट भाई, ठीक है। लिखने की बात है तो लिख लेते हैं। B R A I N, brain को लिखा है उसने P G C P D. पहली बार में तो कोई भी ऐसे देखेगा, लेकिन तेज गति में देखिए डायगनली अगर देखते हैं तो आपको ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा है। स्टोल, S T O L E, मौखिक बनाकर भी दिखाएंगे इसको, G J Q R U. देखिए ये जो बातें दो लिखी गई हैं मेरे द्वारा, ये आपके एग्जामिनेशन हॉल में लिखा मिल रहा है। अब आपको करना क्या है इसमें, पहले चेक करना है कि कम से कम समय में कैसे जवाब दें। एक्चुअली हमको देख रहा है बी का डी, बी सी छोड़कर डी है तो एस टी छोड़कर यू है, तो क्या इस आधार पर जेड ए छोड़कर बी, लास्ट में बी आ रहा है, आ रहा है तीन जगह पर, यानी हम लोग पकड़ चुके हैं, ये ऑप्शन गया। अब दूसरी बात आपको पकड़नी होगी, आर को पी कैसे लिखा, तो आर की वैल्यू 18 और पी की वैल्यू 16, माइनस टू है, या यहाँ भी देखेंगे तो 20 और 18 माइनस टू है, है ना। तो आप यहाँ पर 21 को जब माइनस टू करेंगे तो 19 हो जाएगा। नहीं समझिए इस बात को, हम लोगों को दिया था ज्यूरिख, ये इतना लिखिएगा नहीं, आपको समझाने के क्रम में हम ऐसा कह रहे हैं। हम लोगों ने देखा कि भाई दो को लिखा है चार डायगनली प्लस टू किया है, यहाँ भी हम देख रहे हैं उन्नीस को लिखा है इक्कीस, चलो प्लस टू किया है। अगर जेड में हम प्लस टू करें या छब्बीस में टू करें तो अट्ठाईस आता है, यानी आखिर में बी होगा, ये पता चल गया हम लोग को, आखिर में बी होगा।
या हम ऐसे कर सकते थे बी सी छोड़कर डी, एस टी छोड़कर यू, तो जेड ए छोड़कर बी, और लास्ट में बी तीन ही जगह पर है, है ना, तीन जगह पर एक गया। अब दूसरी जांच आप करते हैं, 18 को 16 कहते हैं माइनस टू, बीस को 18 कहते हैं माइनस टू, इक्कीस को दो घटाएंगे उन्नीस एस कहेंगे, उधर से बी एस एक ही जगह पर है, यहीं पर आपका जवाब हो जाता है। इन सारे करेक्टर की जांच करने की आवश्यकता ही नहीं थी, सभी करेक्टर की जांच करने की आवश्यकता नहीं रह जाती है। आगे बढ़ेंगे। अब गॉस, ऊपर जो एक बड़ा शब्द लिखा हुआ है उस बड़े शब्द के प्रत्येक अक्षर का प्रयोग कर नीचे वाला कौन सा कौन सा नहीं बनाया जा सकता है, ये जवाब देना है। अब गोइंग को देखें तो जी ओ I N G, ये तो देखा बनाया जा सकता है भाई, ये आंसर नहीं होगा। जी ओ गॉसिप तो साफ यहाँ दिख रहा है ना, ये भी आंसर नहीं होगा। पिंग, पिंग यहाँ दिख रहा है, ये भी नहीं होगा। एस ओ ए पी में एक कैरेक्टर है, एक एलिमेंट है ए, जो बड़े मौलिक शब्द में मौजूद नहीं है, तो ये नहीं बनाया जा सकता, और जवाब भी यही अपेक्षित था, एस ओ ए पी नहीं। अब चलिए फादर की कोडिंग है, समझिए फादर को किसी तरह से सेवन कहते हैं, डॉटर को किसी तरह से नाइन कहते हैं, वो तरीका ढूंढना होगा। तो डिस्टेंट को क्या, पहली बार में जो आपके मस्तिष्क में आता है उसको देखकर तुरंत ऑप्शन की ओर बढ़ेंगे। फादर में तीन तीन छः, छः करेक्टर हैं तो उसको लिखा सात, यानी number of letter plus one, तो यहाँ है तीन तीन छः दो आठ, number of letter eight plus one is equal to nine. तो इस आधार पर डिस्टेंस में तीन तीन छः एक सात है, प्लस वन करके हम जवाब देंगे आठ, ऑप्शन सपोर्टेबल है, आपको ये जवाब दे देना चाहिए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। एक श्रृंखला, श्रृंखला कहाँ, श्रृंखला कहाँ ऊपर है, ऊपर है, ठहरिए, यहाँ है श्रृंखला। Smart, aspire, then castle, then abysmal. अब ये देखने से पहली बार में लगता है कि इन सभी शब्दों के अर्थ को अगर जानेंगे हम तभी जवाब दे सकते हैं, जो है ना। लेकिन सोचिए, इसका जवाब देने की कोशिश कीजिए इस प्रश्न का। सीरीज आपको नीचे नहीं दिख रहा है, एक्चुअली सीरीज यहाँ पर है। पहला स्मार्ट है, then aspire, then castle, then abysmal, then accost या एकोस्ट, जो भी प्रोनाउंसिएशन हो इसकी। क्या होगा ऐसा प्रश्न? अब तो इंटरटेन किया जाता है, पहले में पांच लेटर, दूसरे में छः, तीसरे में भी छः, उसके बाद तीन तीन छः एक सात, फिर छः, मजा नहीं आया, वो बात नहीं आई, और कुछ बात हो सकती है। गौर से देखिए, किसी करेक्टर की पोजीशन देख सकते हैं आप। आप देखेंगे इसमें एक नंबर पर एस है, इसमें दो नंबर पर, इसमें एक नंबर पर है, इसमें दो नंबर पर है, इसमें एस तीन नंबर पर है। तो किसी वर्णों की स्थिति के आधार पर भी एक प्रश्न तैयार होता है। और यहाँ पर जो एस है चौथे नंबर पर है, यहाँ पर एस पांचवें नंबर पर है। अब दिए गए ऑप्शन में छठे नंबर पर एस यही आपको दिख रहा है, इसलिए आपका जवाब ये ए ड्यूटीज नहीं। आ जाइए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। ऊपर जो एक आप देख रहे हैं बड़ा शब्द दिया है उसके करेक्टर से नीचे, और आलम जी आ गए, आज डिले आए आप, लेकिन है ना, आप लगता है थोड़ा सा लेट कर दिए। ये आसान सा प्रश्न है, इसने कहा है नहीं किया जा सकता है, नहीं बनाया जा सकता है। तो एरीज की जांच करते हैं, A R A R I E S, ये बनाया जा सकता है, ये आंसर कभी नहीं होगा। वी आई जी, वी कहीं मिल रहा है क्या भाई? इसमें भी जो है दिए गए मौलिक शब्द में मौजूद नहीं है, यह नहीं बनाया जा सकता है। और जवाब भी आपको वही देना था, अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता है, नहीं ठीक तो है। फिर जांच कर लेते हैं, बाकी प्रैक्टिस ही होगी। Sugar S U G E G A R, S U G A R, ये बन सकता था, आंसर नहीं होगा। Racer R A S E R, R A S E R, ये देखे आंसर हालांकि बी पहले ही आ चुका था हमारा, है ना। अब आगे क्या काम कर लेते हैं। सौ तेरह सीरीज कॉम्पिटिशन का प्रश्न है, जरूर अटेम्प्ट तो हम लोग लेंगे ही लेंगे। आ, आप तब तक बनाइए, यहाँ हम ऑप्शन को ठीक करते हैं तब तक, है ना। पंद्रह, सत्रह, बीस, पच्चीस, यहाँ पर बत्तीस, फिर दिया तैतालीस, कह रहा आगे क्या होगा। ऑप्शंस मौजूद नहीं है, हम लोग अपना काम कर लेते हैं। हम देखते हैं ऑप्शन, काम कीजिए क्या जवाब होगा। आलम जी आ गए तो आपके आने के बाद उम्मीद बढ़ेगी, अब आप जवाब देंगे। चलिए अभी से आपके जवाब की जांच करेंगे हम लोग, है ना। डायरेक्ट वो आ, संख्या लिखिए, डायरेक्ट वो संख्या लिखिए जो आंसर होगा। पहली बार में जो हम लोगों को दिख रहा है वो यहाँ प्लस टू दिख रहा है, यहाँ भी प्लस थ्री दिख रहा है, यहाँ प्लस फाइव दिख रहा है, ये सही चल रहा है, ये प्लस सेवन चल रहा है, ठीक है, फिर प्लस एलेवन चल रहा है। आगे क्या ऐड करेंगे ताकि यह सीरीज संपूरित हो जाए, सीक्वेंस मेंटेन होता हुआ। 55 कह रहे हैं, 55, या फिफ्टी सिक्स। आलम जी इसको जांच कर आप देखें, फिफ्टी सिक्स तो नहीं, कैसे फिफ्टी आप क्या कह रहे थे फिफ्टी फाइव। ये जो दो से प्रारंभ होकर चला है, दो से प्रारंभ करते हुए नहीं, ये कंसेक्यूटिव प्राइम नंबर है आलम जी, ये कंसेक्यूटिव प्राइम नंबर है। तो दो तीन पाँच सात ग्यारह, ग्यारह के बाद का प्राइम नंबर तेरह, तो ये फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। आप लगता है लिखने में, टाइपिंग में कुछ गलती कर दी ना। फिर फिफ्टी सेवन कैसे आलम जी, फिफ्टी सेवन भी नहीं, अब फिफ्टी सिक्स। हाँ अच्छा, गलती करके मिटाइए नहीं, उससे क्या अफसोस करना भाई, कोशिश तो किए। आइए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। हम्म करिए, एक सीटिंग अरेंजमेंट का प्रश्न है। तो सीटिंग अरेंजमेंट का प्रश्न बहुत हार्ड थोड़े ना होता है, उसकी एक पंक्ति आती है और इस एक पंक्ति पर हम लोग काम करते हैं। चलिए हम ही बनाते हैं इसको, आप लोग देख लेंगे ऐसे, है ना। देखते हैं क्योंकि व्यक्ति एक पंक्ति में कितने व्यक्ति, ये तो दिया ही नहीं। अच्छा, six people are sitting in a row, तो छह लड़कों का नाम है, छह व्यक्तियों का नाम है, तो छह सीटें वैकेंट कर दीजिए। ऊपर की ओर मुख मान लीजिएगा, है ना, कि मुख दिया है इसने, नहीं दिया कोई बात नहीं, हम लोग मान लिए ऊपर। ए बी के एक लाइन पर ही एक बार में काम करेंगे। ए बी के निकटतम बाईं ओर, तो ए बी के निकटतम बाईं ओर का मतलब कि इन दोनों के बीच में किसी और की गुंजाइश नहीं होगी। और का मतलब सब्जेक्ट नंबर वन यानी ए, ए सी के निकटतम दाईं ओर बैठा है। सी के निकटतम दाईं ओर मतलब इन दोनों के बीच में कोई नहीं, अर्थात ये तीनों इन छह में से लगातार की तीन सीटें ऑक्यूपाई करेंगे। अब आइए सी एफ के निकटतम दाहिनी ओर है, सी एफ के निकटतम दाहिनी ओर मतलब इन दोनों के बीच भी कोई नहीं, तो बड़ा जल्दी बनता जा रहा है। अब डी ई के निकटतम दाएं है, जो जो मतलब सेकंड नंबर एफ के बाईं ओर है, यानी ई एफ के बाईं ओर है और यह ई डी का निकटतम दाहिना है। आपका ये लगातार यही सज गया। खैर वहां फील कर देते हैं हम लोग D E F C A B. अब आप इसे देखकर, इस व्यवस्था को देखकर आप जवाब दें। तो केंद्र में कौन से दो व्यक्ति बैठे हैं, बीच में बैठने वाले का नाम एफ एंड सी, ये जवाब होगा।
अब यहाँ एक श्रृंखला गायब है, ठहर जाइए, इस श्रृंखला को हम पहले पूरा कर देते हैं, फिर आप प्रश्न को बनाएंगे। मिल जाता है, देखिए तुरंत थोड़ी सी प्रतीक्षा करेंगे, है ना, तुरंत तुरंत थोड़ा सा ठहरेंगे आप लोग, इसको पूरा करना होगा। इसको आप सभी लोग अब मिल जाए तब ना एक बार में भाई, समस्या ये है एक बार में मिले तब ना। कौन सा नंबर 115, आप इसे लिखें, इसको पहले पूरा कर देते हैं आपको, फिर आप बनाएंगे, आसानी होता है भाई, अल्फ़ाबेटिकल है तो आसानी होता है। B A D B then H D then आगे कौन सा होगा, ये इसको देख लीजिए। स्वाभाविक है बी का वैल्यू दो, इसका वैल्यू चार, इसका वैल्यू आठ। आप पहली बार में बोलेंगे तो गुना दो, यहाँ भी गुना दो आप कह रहे हैं और यहाँ भी गुना दो करेंगे तो सोलह हो जाता है पी हमारा जवाब। अगर ये काम करें, ए एक, ये दो, ये चार, आठ, पी एच है या नहीं, बिल्कुल, फिर ये भी तो वही बात है, इंटू टू, यहाँ भी इंटू टू, यहाँ भी इंटू टू करेंगे तो आठ होगा एच, पी एच आपकी, आपका जवाब बिल्कुल सही है ये वाला। नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम लोग, अगला प्रश्न, इसमें फिर से ऑप्शन आप देखेंगे, ऑप्शन का अभाव है, खैर हम लोग डायरेक्ट कर लेते हैं कि इसका आंसर होगा क्या। एक बार कोशिश आलम जी करें इस प्रश्न का। हाँ पी एच पी एच सही है, इसकी कोशिश करें आलम जी इसके। ये आसान सा प्रश्न है, लेकिन वॉवेल कॉन्सोनेंट पर थोड़ा बारीक नज़र रखिएगा, कभी-कभी वॉवेल कॉन्सोनेंट के मामले में फंस सकता है मामला। हाँ, ये जो कहना है कि एम की वैल्यू तेरह होती है और ये छब्बीस किया, ये तो हम समझ रहे हैं, आप क्या समझ रहे हैं, दोगुना समझ रहे होंगे। ए को दोगुना नहीं किया, ए का तेरह रखे, सॉरी ए का वन रख दिया, फिर एस को दोगुना किया है अड़तीस, टी को दोगुना किया है बीस, ई का, ई का कितना होता है, ई का फिर पच्चीस, आर का छत्तीस है, फिर ई का पच्चीस लिख रहा है, ये ध्यान देना होगा। यहाँ भी आप देखें जी की वैल्यू सेवन होती है, दोगुना किया है चौदह, ओ का वैल्यू वो का वैल्यू पंद्रह होता है, यहाँ कुछ और दिख रहा है। फिर वी की वैल्यू डायरेक्ट बाईस दिख रही है, आई की वैल्यू अजीबो गरीब प्रश्न है नहीं, तो इसको थोड़ा ऊपर नीचे सजाकर इसके सीक्वेंस को पकड़ने की कोशिश करेंगे। प्रश्न तो थोड़ा सा लग रहा है मज़ेदार। तो देखिए पहली बार में m की वैल्यू 26 देकर बड़ी आसान कर दिया था हम लोगों को, और अब मजबूर कर दिया वहाँ पर पहुँचने के लिए। मास्टर पर काम करें आप लोग। 26 समझ में तो आया था भाई थोड़ा सा। फिर one three eight four zero two five three six, और मास्टर के साथ जो ऑपरेशन होगा वो अब गोविंद वाले के साथ होगा। गोविंद का क्या है, वन, सत्रह का दोगुना, सात का दोगुना चौदह, बिल्कुल सही। पंद्रह का दोगुना भाई बाईस से तो, बाईस से तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है हम लोग को भाई। फिर बाईस के बाद फिफ्टी फोर, फिर फोर्टी एट, फिर ट्वेल्व, फिर एट्टी एट। अच्छा चार दूनी आठ सही में आया, चौदह दूनी अट्ठाईस सही में आ गया, नौ का स्क्वायर कर दिया है नहीं, अच्छा बाईस का दोगुना चालीस, चौवालीस, पंद्रह का स्क्वायर कर दिया है और सात का दोगुना कर दिया है। ओहो, तो फिर आप देखें m की वैल्यू कितनी, तेरह को दोगुना कर दिया है कॉन्सोनेंट वाले को। अब वॉवेल का एक होता है ना तो उसको स्क्वायर कर दिया। यहाँ भी आप देखेंगे फिर एस की उन्नीस होती है दोगुना किया, टी की बीस दोगुना किया, ई की वैल्यू पाँच होती है स्क्वायर कर दिया, और फिर आर की वैल्यू छत्तीस। तो क्या इस प्रश्न से इस बात ये फील हुआ कि वॉवेल की वॉवेल की जो वैल्यू है उसको स्क्वायर करना है और जितनी भी कॉन्सोनेंट है उसको दोगुनी कर देनी है। अब इस आधार पर हमारा <coughs> क्या जवाब होगा, यहाँ लिखते हैं बी की वैल्यू दो होती है चार हो जाएगी, ए वन, ए वन का स्क्वायर वन, सी की वैल्यू तीन होती है छः देना है, कॉन्सोनेंट है, ग्यारह का बाईस कर देना है, उन्नीस का थर्टी एट कर देना है, पी की सोलह होती है बत्तीस कर दें, पुनः आया ए तो ए का स्क्वायर वन कर देना है, सी की तीन होती है दोगुनी कर देना है, ई की पाँच होती है वो पच्चीस कर देना है। एक्चुअल आंसर आपका ये होगा four one six two two three eight three two one six two five. चूँकि ऑप्शन में मौजूद नहीं था, नहीं तो आप लोग जवाब देने की कोशिश करते, नहीं तो जी आ गई, आप भी जवाब देने की कोशिश कीजिए। अगला प्रश्न ये है, अगला प्रश्न ये, आप सभी लोग बनाने की कोशिश करें, तब तक हम इसमें एक आ, कुछ चांसेस हैं एरर के हम देख लेते हैं। फोर जीरो सेवन ऑप्शन चूँकि एरर है इसलिए हम लोग लाते हैं ना, हम लोग आंसर लाते हैं, देख लेते हैं।
आप आंसर में जो संख्या प्राप्त करेंगे उसी संख्या को जवाब दें। सोलह, तीस, दस, चालीस, आप देखेंगे यहाँ साफ दिख रहा है, यहाँ पर जोड़ा है प्लस सोलह। अगर अल्टरनेट बात करेंगे तो यहाँ भी सोलह जोड़ा है। अब यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं, माइनस किया है ना, माइनस किया कितना, फोर्टीन, फोर्टीन माइनस किया। यहाँ भी आप माइनस फोर्टीन करके जवाब दें, फोर्टीन माइनस जवाब three seventy seven, three seventy seven आपका जवाब हो जाएगा। ये दिए थे क्या, थ्री सेवेंटी सेवन नहीं दिए। अगला प्रश्न फिर से सीरीज कंप्लीशन का है, न्यूमेरिकल सीरीज है, नंबर वाली सीरीज है। कोशिश कीजिए, अच्छी प्रैक्टिस है आपकी इसमें। फोर टेन ट्वेंटी सेवन, चार दूनी आठ दो दस, तो ऐसा दिखा है, पता नहीं है या नहीं, ये तो जांच का विषय है, जांच करके आप बताएंगे। पहली बार में हमको जो दिखा गुना दो जोड़ दो, अच्छा गुना तीन माइनस तीन, देखिए तो है या नहीं। एक बात थोड़ी सी तो थ्री सेवेंटी सेवन आलम जी का जवाब आ गया था, मुशफ़िक आलम जी। अब ये देखिए चार दूनी आठ दो दस पहली बार में हमको दिखा है, अब ये सही है या नहीं आगे बढ़कर देखेंगे जांच करके। जल्दी से आप लोग देखकर बताइए, आगे देखकर बताने की कोशिश करेंगे। तो कैसे कैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं चार दूनी आठ दो दस, ठीक है। यहाँ पर गुना तीन तीस हो गया, माइनस तीन, हमको जो लग रहा है गुना दो गुना तीन, रुकिएगा तैयार करते हैं सीक्वेंस। तो यहाँ गुना चार और यहाँ गुना पाँच, ये बात तो पकड़ी गई। फिर प्लस माइनस, यहाँ प्लस यहाँ माइनस, टू थ्री फोर और फाइव। अब ये इसको सेटिस्फाई करता है कि नहीं, सत्ताईस, सत्ताईस गुना चार, चार सत चार बीस अस्सी और सात चौके अट्ठाईस, गुना चार जोड़ चार नहीं सेटिस्फाई करेगा क्या, सात चौके अट्ठाईस के आठ बाकी दो, चार दूनी आठ दो दस एक सौ आठ, नहीं, कुछ और मामला है, कुछ और मामला है। अच्छा पाँच से गुना कीजिए, पाँच से गुना कीजिए, पाँच सत्ते पैंतीस के पाँच बाकी तीन, पाँच दस तीन तेरह, एक सौ, ओहो यहाँ पर गुना पाँच जोड़ पाँच है, रुकिएगा, दो भी प्राइम नंबर, तीन भी प्राइम नंबर, पाँच भी प्राइम नंबर, तो यहाँ इंटू सेवन माइनस सेवन एक जवाब हो सकता है, दूसरा जवाब होता है दो तीन पाँच सात, ऐसे भी, ऐसे भी। हाँ भाई प्राइम नंबर की बात है, आप सात से गुना करें पड़े, चौदह सते तो अंठानवे, तो नौ सौ अस्सी हो गया। नौ सौ अस्सी में अगर आप सात घटाएंगे, सात ही ना घटाना है, तो नाइन सेवेंटी थ्री, नाइन घटा, सेवन घटाना, सॉरी, ठीक है, नाइन सेवेंटी थ्री ऑप्शन में है। ओहो, बड़ा ज़बरदस्त खेला है, लेकिन काम वही था, लेकिन into two into three into four कोई भी जा सकता था। जब सेटिस्फाई नहीं किया तब जब देखे फाइव से मल्टीप्लाई करके तब two three five consecutive prime number की सीरीज आ गई। ऑपरेशन जो उसका, वो जो कार्रवाई हुई उसकी बात करते हैं, वो कुछ और था, कुछ और था मतलब प्राइम नंबर। ये क्या करेंगे, तार्किक और अर्थपूर्ण। अच्छा आइए इसको हिंदी में दिया नहीं, चलिए अंग्रेजी वाली बात। प्रोबेशन, परिवीक्षाधीन, परिवीक्षा, सिलेक्शन, एप्लीकेशन, कंफर्मेशन, अपॉइंटमेंट। पहले तो एप्लीकेशन कर देंगे, एप्लीकेशन के बाद सिलेक्शन होगा, चलिए परीक्षाएं होंगी, एप्लीकेशन जमा की, एप्लीकेशन सबमिट कर दिए, उसका परीक्षा वगैरह हुई तो सिलेक्शन हो जाएगा। सिलेक्शन की एक कंफर्मेशन आएगी, नहीं हम्म, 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 पहले तो सिलेक्शन हुआ, सॉरी अपॉइंटमेंट हो गई, फिर जाकर सिलेक्शन एप्लीकेशन आपने जमा कर दिया, कंफर्मेशन हो गई, रुकिए एप्लीकेशन किए, सिलेक्शन हुआ, सबसे लास्ट में प्रोबेशन होगा। प्रोबेशन माने परिवीक्षाधीन, परिवीक्षाधीन एक ये, तब जाकर अपॉइंटमेंट, उसके पहले अपॉइंटमेंट देन प्रोबेशन में भेज दिया जाएगा, परिवीक्षाधीन कहते हैं इसको। तो सबसे पहले तो भाई आपका अपॉइंटमेंट हो गया three, then selection, then appointment, then confirmation, then probation. Probation तो सबसे अंतिम में जाना ही जाना है, तो उस आधार पर डी। प्रोबेशन मतलब परिवीक्षाधीन, प्रोबेशन के थ्री फोर टू, देखिए एक जवाब आया थ्री फोर टू, नहीं एक्चुअली क्या है आलम जी, थ्री फोर टू जो आप जवाब दे रहे हैं हो सकता है ये जवाब में कोई नहीं, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि दिए गए ऑप्शन के आधार पर यहाँ सेटिस्फाई करना होगा आपको। नहीं किसी किसी नियुक्ति में परिवीक्षाधीन नहीं होती, प्रोबेशन नहीं होता, सीधी नियुक्ति होती है। किसी किसी में प्रोबेशन होता है, जैसे आप सुने होंगे ना प्रोबेशन अफसर बैंक में, एक्चुअली पीओ जो होते हैं प्रोबेशन में होते हैं, परिवीक्षा में होते हैं, फिर जब उनकी कुछ परीक्षा का टाइम पीरियड समाप्त हो जाता है देन वो मैनेजर, असिस्टेंट मैनेजर आदि पर नियुक्त कर लिए जाते हैं। तो ऑप्शन की मदद इसमें आपको लेनी होगी। यहाँ भी ऑप्शन में एरर है, आप चिंता ना करें, हम लोग सीधा उस, उसका जवाब तलाशेंगे। थ्री जीरो सेवन three zero seven, three zero three, two nine nine and two nine five. यहाँ पर माइनस फोर तो दिखा है, ओ वही है ही, वही है ही, एक बार में नजर आया। जवाब दीजिए तो इसका, वो माइनस फोर वाली बात एक ही बार में, ओ जवाब दे भी दिया आप। माइनस फोर वाली बात सही है कि नहीं, मेरे से सहमत है कि सॉरी, माइनस फोर, ये माइनस फोर, ये माइनस फोर, ये माइनस फोर, हमको लगा देखिए संख्या चूंकि बड़ी थी, हमको लगा कि खतरनाक हो सकता है। टू नाइन्टी वन आपका जवाब टू नाइन्टी वन है। हम्म, एक जगह लिख देते हैं तब आप इसको बनाएंगे, जब हम एक जगह लिख देंगे तो बनाइएगा इसको, ठीक है। क्योंकि बहुत लंबा चौड़ा है तो थोड़ा सा आप वेट करेंगे, हम लिख देते हैं हिट का टॉम, पहले इसको लिख लेने दीजिए, हिट का टॉम, इसकी मीनिंग दी गई होगी कुछ, written as tie the shoe, tie the shoe. आप पहले से जानते हैं इसका मतलब कभी ये नहीं होता कि पहले की कोडिंग पहली, दूसरे की कोडिंग दूसरी, ये कॉमन मेथड से बनाया जाता है। देन आता है कालो फॉर्ड, कालो एंड फोर्ड की क्या मतलब, शू इज लेदर है ना, शू इज लेदर। अब यहाँ क्या देखना है, जैसे ही हमारे पास दो आया तो हमने देखा कि का का दोनों में है, तो यहाँ भी सू सू दोनों में है, यानी का का मतलब ही सू हो जाएगा, नहीं। देन चले आइए आगे बढ़ेंगे हम लोग, आगे भी कुछ दिया है, tin lot is, tin lot, ओ लो टिन, लो भी है, लो टिन लॉट का मतलब लेदर एंड रैक्सीन, इसका मतलब लेदर एंड रैक्सीन कुछ मिला है, पक्का मिला होगा। यहाँ भी लो और यहाँ भी लो, यहाँ पर लेदर, यहाँ लेदर, लेदर का निकल गया। अब आप निश्चित कहेंगे तो इज का भी तो निकल गया, यहाँ फॉर्ड अकेला बचा, यहाँ इज अकेला बचा, लेकिन हम लोगों को पूछा है वो ऑफ का, और अभी तक ऑफ आया नहीं, कहीं भी ऑफ नहीं दिख रहा है, है ना। हाउ इज ऑफ रिटर्न, तो ऑफ कहीं दिखा है एज टाई द शू, इसमें ऑफ है ही नहीं। शूज ऑफ लेदर, ओहो ये शूज ऑफ लेदर है, ऑफ इज नहीं है, ऑफ है। तो ऑफ का आप देख लिए होंगे, एफ ओ डी आपका जवाब हो जाएगा, only F O D, option number D, option number D.
पॉड लो नहीं हो पाएगा। लो लो तो इन दोनों में कॉमन था तो इन दोनों में लेदर हो गया था, उसने ऑफ का पूछा था आलम जी, है ना। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इसको अब आपको समझाना, सजाना है। आभूषण, सोना, सुनार, आभूषणों की दुकान और दुल्हन, इसको सजाएंगे कैसे आप? सबसे पहले तो सोना ले आइए। सोना ले आने के बाद चलते हैं आभूषण की दुकान में, नहीं आभूषण की दुकान में जाते हैं, सोना ले लेते हैं सुनार और आभूषण की दुकान। ऑप्शन पर गाढ़ी नजर रखिएगा। सबसे पहले आपने गोल्ड लिया है, गोल्ड की आभूषण बनाना चाहते हैं आप, दो सभी जगहों पर है। दो के बाद आप आभूषण की दुकान पर जाएंगे तो चार नंबर, आभूषण की दुकान पर जाएंगे तो ये सपोर्ट कर रहा है ना, सोना लो, आभूषण की दुकान पर जाओ और दुल्हन के पास चले जाओ। अभी तो आभूषण बना भी नहीं। इसको एक कहानी का क्रम दे दीजिए, एक ऐसा क्रम जो सार्थक कुछ अर्थ बताए। चलिए आते हैं, एक सोना लेते हैं हम लोग, ले लिया हम लोगों ने सोना। चलते हैं फिर सुनार के पास, सुनार के पास चलें। अगर आप चार नंबर आभूषण की दुकान पर जाएंगे, आभूषण बनाएंगे, ना ना ना, आप सबसे पहले <laughs> चाहिए यहाँ, तब मिलेंगे आपको वहाँ सुनार। कहाँ भाई, ठहरिएगा, ऑप्शन पर नज़र रखिए, ऑप्शन के हिसाब से। ऐसे तो लग रहा है भाई सोना लो, आभूषण की दुकान पर जाओ, वहाँ सुनार मिलेगा, आभूषण तैयार करो और दुल्हन उसे पहनेगी। ये एक मामला है। आप कह रहे हैं two four three one five, two four three one, two के बाद आप सीधा सोना को आभूषण की दुकान पर ले गए, लेकिन टू फोर के बाद थ्री, टू फोर थ्री सुनार के पास वो आभूषण, ये ठीक है, लेकिन आपको निश्चित तौर पर हर हाल में ये जवाब तलाशना होगा। वो तो है ही, सोना को सबसे पहले आभूषण की दुकान पर ले जाएं, जहां सुनार उसके आभूषण को तैयार करेगा, फिर दुल्हन को सौंप देगा, दुल्हन उसे पहनेगी। ये ठीक है जानवी जी, ये ठीक है आपका, लेकिन ऑप्शन नहीं है, ऑप्शन के हिसाब से काम करना होगा हम लोगों को, उसमें एक सार्थक क्रम देना होगा आपको। टू थ्री टू सोना, थ्री सुनार, सुनार के पास जाते हैं, ठीक है, आभूषण तैयार करेगा आभूषण की दुकान में। ये सटीक नहीं बैठ रहा, सटीक नहीं बैठ रहा है भाई। सोना हमने प्राप्त कर लिया है, इसको अगर देखें तो सुनार के पास जाते हैं, ठीक है, एक नंबर आभूषण तैयार करता है आभूषण, ये इसके अप्रोक्स आंसर ये वाली सही हो जाएगी, लेकिन वैसे जो वास्तव में था ये सोने को आभूषण की दुकान में ले जाए, सुनार वहाँ इसकी आभूषण तैयार कर देगा, दुल्हन पहनेगी। ये एक मामला था टू थ्री फोर जो जानवी जी दे भी रही थी। नेक्स्ट क्या जवाब देंगे इस प्रश्न का?
ये तो आलम जी जवाब दीजिए, ये तो थोड़ा सा आराम से प्रश्न बनेगा, ये बहुत ही आसान सा प्रश्न लग रहा है, चूँकि संख्याएं बढ़ रही है और गुणात्मक रूप में बढ़ रही है, ये भी आपको दिख रहा होगा। तो three three six twenty four जो है, मेरे हिसाब से जो हमको एक बार में देखने से लगा कि गुना वाली बात है, आप भी करके देखें, गुना एक, यहाँ पर गुना दो, यहाँ पर गुना चार। अब यहाँ पर डिसीजन होगा चार में किससे गुना किए, छः से नहीं आठ से, आठ से किए। खैर ये यहाँ पर भी एक ऑपरेशन है, यहाँ पर दो से गुना है भाई, फिर यहाँ भी दो गुना किया है, दो का दो गुना, फिर चार का भी दो गुना आठ किया, आठ का दो गुना सोलह करना पड़ा, इतना बड़ा आंसर होगा। छियालीस का छः, सोलह गुना एक सौ बिरानवे। अब रुकिए, पहले बात गुना एक गुना दो गुना चार फिर गुना आठ, पहले ये आठ से था कि नहीं, आठ चौके बत्तीस के दो तीन आठ दूनी सोलह तीन एक सौ बिरानवे बिल्कुल सही था। एक सौ बिरानवे में दो से गुना कीजिए, सोलह से गुना, सोलह दूनी बत्तीस, आखिरी में तो दो ही होगा, यूनिट डिजिट कह रहे हैं दो होगा। सोलह दूनी बत्तीस का दो हो गया तीन, सोलह नमा एक सौ चौवालीस, तीन एक सौ सैंतालीस, भाई सात होगा, अंतिम में सात दो होगा, उतना गुना कौन करता है, सीधा थ्री जीरो सेवन टू। अंतिम में देखिए ना, सोलह दूनी बत्तीस का दो हो गया तीन, सोलह गुना नौ एक सौ चौवालीस, तीन एक सौ सैंतालीस, तो सात होगा, बहत्तर वाला आंसर होगा। इतने से सी नंबर जवाब दिए भी थे कोई आलम जी, एक सौ, अच्छा हाँ दिए थे, हाँ दिए थे, वेरी गुड आलम जी, आज देर कर दिया, और पहले दिन और भी बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न थे। खैर चलिए ना, इसको बनाइए, इसको हम बनाते हैं, है ना। आ, प्रश्न दर प्रश्न बढ़ेंगे, सोमवार से शुक्रवार तक सभी विषयों को सजाना है, सोमवार से शुक्रवार तक। ऐसा प्रश्न कल के प्रैक्टिस सेशन में भी आया था, जैसा हमको याद आ रहा है। रुकिए, हो ना हो वही प्रश्न हुई हो, देख लेते हैं आप। सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, पांच दिनों तक फिल्में दिखाई जानी है। कैसे कैसे, और फिल्में नहीं, वो विषय वाला है, कल फिल्म वाला था। एस वन से पहले केवल एस फाइव, एस वन से पहले केवल एस फाइव, यानी कोई दूसरा नहीं, कोई दूसरा नहीं, एस फाइव ही होगा। एस टू को एस फोर से पहले, एस टू को एस फोर से पहले, बुधवार को एस टू को पढ़ा नहीं सकते, यहाँ एस टू होगा नहीं तो एस टू और एस ओ फोर की तो यही चांस बनती है, S two and S O four. बचा कौन, एस थ्री। पूछे जो प्रश्न पूछना है, एस थ्री के बाद का जो जोड़ा है युग्म, वो कौन है? तो एस थ्री के बाद का युग्म है S two and S four, S two and S four, सही है क्या आलम जी? एस वन एस टू नहीं, अब Reasoning की क्लास चार से सात कर दी गई है।
क्लास सात चार से सात कर दी गई है आलम जी एक्चुअली। तो इसके बाद भी आप देखेंगे जैसे ही ये प्रैक्टिस सेशन खत्म होगा तुरंत एक प्रैक्टिस सेशन अभी आएगी और पचास प्रश्नों की। ये तो थोड़ा आसान भी है, आप देखेंगे तो ये आसान है, जैसे जैसे वो किया है हम लोग भी करेंगे। कैसे कैसे किया है, पी ई एन को लिखा है पी एन ई, ऐसे नहीं लिखा है, हम लोग लिखेंगे M T O, M T O, दो गो तो आंसर गया, भगाइए। अब सी I L को कैसे लिखा, आई सी एल, हम लोग लिखेंगे ई एच आर, यही आंसर है अंत वाला ई एच आर। वो ये स्थानों का परिवर्तन था, प्रत्येक करेक्टर इधर उधर कर रहा था, हम लोग भी उधर उधर कर दिए और क्या। हम्म, इसका तो जवाब देंगे, अब मौखिक देंगे या ये अपने अपने ऊपर डिपेंड करता है। पहले पकड़ाए तो भाई आठ को लिखा सात, हम लोग चौदह को लिखेंगे तेरह, दो ऑप्शन गायब, दो ऑप्शन गायब, यही दोनों आंसर होगा। तो जब यही आंसर होगा तो ईमानदारी से बताइए तो इसकी जांच क्यों करें, इसकी जांच क्यों करें, दोनों सेम ही है तो, तो हम थर्ड कैरेक्टर की जांच कर लेते हैं। थर्ड एम को कहा एल यानी तेरह को कहा बारह, तो थर्ड हम लोग पाँच को कहेंगे दो यानी पाँच को, ओहो, तेरह को बारह वाला पाँच को चार ना लिखेंगे, डी लिखेंगे, तो ये आंसर हो जाएगा हमारा, सीधा आंसर हो जाएगा। क्या ये तो फिर वही बात है, जैसे जैसे किया है, देखिए तो सही कह रहे हैं, एम ए सी को इधर लिखा है सी ए एम, हम लोग भी एम ओ एन को एन ओ एम लिखेंगे, सीधा ऑप्शन पक्कू देंगे, एन ओ एम नहीं है, एन ओ एम नहीं है। और फिर ये एच जो है ना, एच कांस्टेंट है, तो हमारा एस कांस्टेंट हो जाएगा, एन ओ एम एस यही आंसर होगा। अब तो कुछ काम ही नहीं करना है। वैसे अगर आप देखें आई एन ई को ऐसे लिखा है तो हम लोग भी टी ई आर को आर ई टी उलट कर लिखेंगे, जो जवाब बिल्कुल से जवाब तो ऐसे ही आ गया था पहले ही, पूरा तो काम भी नहीं करना था। तो हम लोग करते भी हैं, जब कुछ ऑप्शंस को देखकर हमारा काम बन जाता है तो वो बहुत करने की आवश्यकता नहीं है। क्या आलम जी जवाब इस थे, N O M S R, N O M E T E E T में थोड़ा गड़बड़ हो गया, एस को कांस्टेंट नहीं किया आप, एस छूट गया आपका, मिडल वाला जो करेक्टर है वो कांस्टेंट है, स्थिर है। चलिए यात्रा करते हैं, इस प्रश्न में तो यात्रा ही होगी, यात्रा का एक तरीका होगा, याद रखिएगा ये नहीं चलेगा कि यही आंसर होगा, आपको ऑप्शन को निश्चित तौर पर मैच करना होगा।
हाँ जी, सबसे पहले सबसे पहले वापसी यात्रा तो नहीं है होगी, यात्रा व्यवस्था, ट्रैवल अरेंजमेंट, होटल में ठहरना, दर्शनीय स्थलों की यात्रा, गंतव्य पर पहुंचना। गंतव्य पर पहुंचना मतलब जहां जाना है वहां पहुंचना है। सबसे पहले हम लोग यात्रा की व्यवस्था कर लें, नहीं, यात्रा की व्यवस्था कर लेंगे। अब देखिए वापसी यात्रा क्या है ना, वापसी यात्रा भी कभी कभी क्या होता है, जाते वक्त ही लोग वापसी यात्रा की टिकट ले लेते हैं। एक प्रश्न आया भी था ऐसा, तो दो आधार बनेंगे इसमें, कौन से आधार पर हमारा ऑप्शन सपोर्ट कर। सबसे पहले हो जाता है चलिए यात्रा व्यवस्था हम लोग कर लेते हैं, टिकट ले लेते हैं आदि आदि सारी बात। आप गंतव्य पर पहुंचें, आप सबसे पहले यात्रा व्यवस्था करें, जहां जाना है वहां पहुंचें, पहुंचने के बाद आप होटल में ठहरेंगे, नहीं ये तीन नंबर पर चला गया। अब वहां दर्शनीय स्थलों की यात्रा करेंगे, घूमे फिरेंगे और अंत में वापसी यात्रा करेंगे। तो जवाब क्या हो गया, सबसे पहले आया दो नंबर, दो नंबर, दो नंबर, फिर दो के बाद कुछ गड़बड़, दो नंबर पर कौन आया, पांच नंबर, टू फाइव थ्री थ्री सही है, फिर फोर वन ये वाला होगा आपका डी नंबर, ठीक है। तो इनके अच्छा आ गया था two five three four one two five, बिल्कुल सही जवाब आलम जी, सिर्फ आलम जी जवाब दे रहे हैं। आलम जी लेकिन खूब जवाब देते हैं, पिछले बार भी, पिछले बार भी प्रैक्टिस सेशन कुछ भाग गया क्या एक्स्ट्रा, और एक आ गया आर की वैल्यू अठारह होती है, अठारह का दोगुना किया है छत्तीस, पहली बार में वह दिखा, पता नहीं होगा कि नहीं होगा, ये दूसरी बात है। आर की वैल्यू एटीन होती है, उसको दोगुना किया तो थर्टी सिक्स मिले हैं। बी आई एन को लिख दो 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 नौ और चौदह को पचास लिखा है, ये क्या कर दिया भाई, चौदह दो सोलह सबको जोड़ी, नौ दो ग्यारह, अच्छा सबको जोड़ा पच्चीस, पच्चीस का दो गुना तब जाकर पचास। अब जब आप टेल की बात करेंगे तो फिर टेल को जोड़ना पड़ेगा। देखिए सही, अब तो सही होना चाहिए, बीस जोड़ एक इक्कीस, इक्कीस में बारह जोड़ा इक्कीस दो तेईस, दस तैंतीस, पाँच अड़तीस, अड़तीस अड़तीस दूनी छिहत्तर, हमारा जवाब ऑप्शन में मौजूद है। अड़तीस का दोगुना सेवेंटी सिक्स, ठहरिए ये जवाब है। हम्म तेज जवाब, शानदार तेज जवाब आलम जी। ये प्रश्न कैट को बहत्तर क्यों लिख रहा है भाई, बीस तीन तेईस एक चौबीस गुना तीन, क्या ये बात सही पकड़ी गई? सबकी वैल्यू को जोड़कर गुना तीन या गुना तीन या तो गुना number of character, number of letters. अब दोनों में कौन सी बात सही है चेक करना पड़ गया हम लोग को। अब देखिए सी ए टी का मतलब हो गया थ्री plus one plus twenty, बीस तीन तेईस एक चौबीस, चौबीस गुना तीन बराबर बहत्तर। आलम जी यहाँ पर देखना पड़ेगा ये तीन तीन है या नंबर ऑफ लेटर्स है, तो इसके लिए ट्रॉट की जांच करनी होगी हम लोगों को। टी आर ओ टी की जांच करेंगे तो बीस बीस चालीस, ओके ना, बीस और अट्ठारह जोड़ पंद्रह जोड़ चालीस, यही सही है ना, सॉरी बीस, तो बीस बीस चालीस दस पचास दस साठ अड़सठ पाँच तिहत्तर, सेवेंटी थ्री। अगर सेवेंटी थ्री को तीन से गुना करेंगे तो ये यूनिट डिजिट जो है, यूनिट डिजिट तो हो जाता है नाइन, वो है नहीं। अच्छा नंबर ऑफ लेटर्स चार हैं, गुना करके देखते हैं, चार तिया बारह का दो बाकी अट्ठाईस एक उनतीस, दो सौ बिरानवे, दो सौ बिरानवे। ये बात है, जानते हैं ये, ये जो चार है या तो तीन है, ये नंबर ऑफ लेटर्स है, यानी जब स्टैक का निकालेंगे आप तो चार से गुना करना पड़ेगा हम लोग को स्टैक को। एस का उन्नीस, टी का बीस, ए का एक, जी का सात, उन्नीस और एक बीस, बीस चालीस, सात सैंतालीस हो गया। सैंतालीस को गुना चार से आठ यूनिट डिजिट है कि नहीं है, एक में ही है तो आंसर तो यही होना चाहिए। यूनिट डिजिट तो आठ ही ना होगा भाई, चार सत्ते अट्ठाईस, तो चार सत्ते अट्ठाईस का आठ दो चार चौके सोलह दो अठारह, सही है एक सौ अट्ठासी। ऑप्शन एक सौ इकतालीस जवाब कौन से प्रश्न का? नहीं नहीं देख लीजिए, चेक कर लीजिए, गड़बड़ हो गया कुछ आलम जी। अब यहाँ भी एक प्रश्न आया, अच्छा इस प्रश्न में कर नहीं सकते आप, ये कोई जादूगरी नहीं है कि आपको किसी ने कहा ट्रिक से बना दिए हम। खूब आ रहा है रील वगैरह में आप देखेंगे ऐसा भी प्रश्न आ रहा है और लोग क्या कह रहे हैं यूट्यूबर लोग, ये देखो ये ट्रिक है। भाई ट्रिक का मतलब कि वह रूल जो है किसी और में भी लागू होना चाहिए, बस इसी क्वेश्चन भर वो लागू होता है, बस वो भी ट्रिक हो गया है, हद हो गई है आज। एस ओ एल को 45 लिखा तो 19, 15 और 12 की बात है, समझिएगा। ये कोई जादूगरी थोड़े ना है कि 45 आ ही जाएगा, आ जाए वो दूसरी बात है, आ जाए ये दूसरी बात है, लेकिन हो सकता है ये रिवर्स वैल्यू का इस्तेमाल है, हो सकता है उसमें स्क्रॉलिंग वैल्यू का इस्तेमाल है, हो सकता है किसी खास करेक्टर पर कोई खास काम, वॉवेल कॉन्सोनेंट पर अलग काम किया गया हो, ये कह नहीं सकते। आपको इसमें सबसे पहले डिजिटल वैल्यू लेकर फिर अपोजिट वैल्यू लेकर फिर काम करने ही होंगे। आप जोड़िए कितना होगा, दस दस बीस दस तीस नौ उनचालीस पाँच उनचालीस पाँच चौवालीस दो छियालीस, छियालीस है और इसने लिखा है फोर्टी फाइव, यानी माइनस वन करके बाद फोर्टी फाइव का एक पकड़ में बात आ रही है। अब वो वन वन है या नंबर ऑफ वॉवेल है, ये चेक करने का विषय है के I N में। अच्छा सभी जगह पर एक ही वॉवेल है, इसलिए ये भी कोई टेंशन का बात नहीं है। के I N को मौखिक कर सकते थे, ग्यारह जोड़ चौदह जोड़ नौ, उल्टा उल्टा हो गया भाई ये दोनों।
ग्यारह नौ बीस दस तीस चार चौंतीस, चौंतीस में एक घटाया है तो जवाब आपका तैंतीस आया है, जो हम दिखाना चाह रहे थे ये सही है। तो इसी आधार पर ओ डब्ल्यू एल पर काम करते हैं आप। ओ डब्ल्यू एल पर क्या करेंगे, माइनस वन तो तय है, पंद्रह में तेईस को जोड़ दें प्लस बारह को जोड़ दें, तो भाई पंद्रह और तेईस हो गया बीस दस तीस अड़तीस, दो चालीस दस पचास, एक घटाना शेष रह गया है, फोर्टी नाइन ऑप्शन में होना चाहिए, ऑप्शन में बिल्कुल है फोर्टी नाइन। फिर जवाब थोड़ा सा गलत हो गया, फिफ्टी दे दिए आप। अच्छा योग कर बता रहे हैं, योग कर बता रहे हैं ना, या इक्यावन होगा इसमें, पंद्रह तेरह अड़तीस है कन्फर्म, अड़तीस बारह पचास है, सही है। एक घटाएंगे, एक घटाएंगे तो उनचास होगा, एक घटाना बाकी था उसमें आलम जी। हम्म, इस क्वेश्चन को, ये तो आसान सा प्रश्न है, फॉर्मेशन ऑफ वर्ड का प्रश्न है, तो सारे लोग आसान ही मानते हैं। H O M E, H O M E ये बनाया जा सकता है, इसने कहा है कि नहीं बनाया जा सकता, ये आंसर नहीं दे सकते। हैट्स, एच ए, ओहो टी मौजूद नहीं है, ये नहीं बन सकता। Perfect answer H A T S, नहीं बन सकने वाला जवाब देना था। हाँ जी फोर्टी नाइन बी ऑप्शन सही है, लगातार दोनों आंसर आपके सही हैं आलम जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओहो इससे भी पहले क्वेश्चन था कुछ, आगे बढ़ गए ज़्यादा, क्या है? अच्छा अब इसी के हम यही कह रहे थे कि ठीक है हम लोग ऊपर नीचे लिखकर बनाते हैं, क्या ये संभव नहीं है? सी को लिखा डी, समझिएगा, तो हम लोग लिखेंगे एस को टी, ये गया, सही है। और फिर आर को लिखता है, आर के बाद एस छोड़कर टी, तो हम लोग टी यू छोड़कर भी, और सीधा ये जवाब दे सकते थे कि नहीं, टी भी ये वाला। पूरे लेटर्स की जांच करने की आवश्यकता नहीं हुई और जवाब ऑप्शन नंबर ए आ गया। तो कोडिंग डिकोडिंग में क्या करते हैं, जैसे ही आपने पहले से पहले को कंपेयर किया, आपको प्लस वन दिखा, तो आपने एस को जब टी किया तो ऑप्शन देखिए, अगर टी है ही नहीं किसी में, मतलब दिशा हम लोगों की गलत है, हम लोग उस दिशा को चेंज कर देंगे फाइनली। अब फिर सेकंड बार में देखते हैं आर एस छोड़कर टी, तो हम लोगों ने भी टी यू छोड़कर भी कहा, तो टी भी एक ही ऑप्शन में है, यहाँ से का, वो काम रोक कर हम लोगों को आगे निकल जाना चाहिए, बिल्कुल सही है। हम्म, अब इसको बिठाना पड़ेगा, हम बिठाते हैं, आप मेरे साथ जैसे जैसे प्रश्न की पंक्ति को हम पढ़ेंगे आप भी पढ़कर आप देख लेंगे, है ना। पांच व्यक्ति हैं, केंद्र की ओर मुख करके बैठे हैं। इसने कहा ऐसे ही वृत्त में बैठना है, एक दो तीन चार पांच लोग। पहली पंक्ति ने जो कहा हम वो काम कर दिए रफ में। जे एफ के तुरंत बाईं ओर है, एफ के तुरंत बाईं ओर जे है, क्लियर। एन एफ के बाईं ओर दूसरे स्थान पर, एफ के बाएँ दूसरे स्थान पर एन। भी जे के बाईं ओर दूसरा, जे के बाईं ओर दूसरा, एक दो भी। ये थोड़ा अपेक्षा के बहुत आसान प्रश्न हो गया। तो जे के दाहिनी और दूसरे स्थान पर यहाँ कौन बैठेगा, क्वेश्चन पूछ रहा है। यहाँ तो एक ही लड़का बैठा, एफ जे बैठ ही गया है, एन बैठ गया, आर नहीं बैठा था, आर बैठ जाएगा, एक ही सीट बचा है। हाँ आलम जी, नॉन वर्बल की एक, नॉन वर्बल की जो है ना, नॉन वर्बल की एक पूरी सीरीज ही एक बार चली थी, पूरी सीरीज चली थी, वो कहीं ना कहीं होगा, यूट्यूब पर हो या gyantu डॉट कॉम पर कहीं देखेंगे सीरीज कंपटीशन की पूरी सीरीज, सॉरी नॉन वर्बल की टोटल, वो भी आएगी, इसमें भी लाने की कोशिश करेंगे। चलिए आपकी बात स्वीकार्य है आलम जी। हाँ जी, ये क्या कहते हैं ऑप्शन पर, ऑप्शन तो बड़ी, चलिए ठीक है जो भी है। ये है थ्री, ये फाइव बाई थ्री नहीं, ये वन बटा तीन, नोट ऑफ इंट्रोगेशन माइनस सात बटा तीन, ये माइनस ग्यारह बटा तीन। हम्म, ये तीन, ये पाँच बट्टा तीन, ये एक बट्टा तीन। भाई ये लगातार तो ये, ये कहाँ छो, ये तीन तीन तो यहाँ भी तीन ही होगा, तीन तीन। यहाँ माइनस चार किया, यहाँ भी आप देखेंगे माइनस फोर ही है, यहाँ पर भी आप माइनस फोर करेंगे, एक में माइनस चार करेंगे तो माइनस तीन, एक में, एक में माइनस तीन, तो तीन माइनस तीन बट्टा तीन, ये जवाब आया minus one, minus one, minus one, option number by B. शब्दकोश के आधार पर इसमें तो समय देना पड़ता है। अब इसमें भी आप चाहेंगे ट्रिकी अप्रोच दो, इसमें भी आप एक्स ई देखिए, X E X Y X A X E X Y, सबसे पहले एक्स ए आएगा भाई, ऑप्शन नंबर सॉरी तीन नंबर खत्म, एक नंबर पर सबसे पहले तीन आएगा, फिर आएगा एक्स ई वाला, X E N X E N X E N I X E N O, I वाला आएगा तब चार नंबर आएगा, तब ये तो कंफर्म हो गया। रियल ऑर्डर खोज रही है, ऑप्शन गलत है, ऑप्शन पर नजर मत बनाइए। अब वाई वाले की बात करेंगे तो X Y L X Y S, पहले एल वाला आएगा यानी दो वाला, तब पाँच वाला। जवाब होगा तीन चार एक दो पाँच, ये जवाब दे पाए यानी तीन एक, रियल ऑर्डर। ऑप्शन पर मत जाइए, ऑप्शन इसके हिसाब से नहीं है, ऑप्शन इसके हिसाब से नहीं है।
तो हम लोग रियल ऑर्डर ही निकाल दिए पूरा पूरा। और बोलिए, अब आगे बढ़ेंगे हम लोग। संख्याओं से संख्याओं की कोडिंग हुई है तो संख्याओं से, अब तो संख्या वाला क्वेश्चन इतना ना खेल गए हैं आपकी। बोलिएगा, वो एक जोड़ा तो हम भी एक जोड़ेंगे नौ, ये वाला बात खत्म। चार को कहा तीन घटाया, छः को हम लोग कर देंगे पाँच, चलिए ठीक है। आठ को नौ फिर एक जोड़ा है, दो को हम भी जोड़ेंगे, सीधा जवाब देंगे। हम कह रहे हैं कि पूरे के पूरे प्रश्न में दिए गए शब्द या दी गई संख्याओं के प्रत्येक करेक्टर पर इस्तेमाल करके फिर हम जवाब देंगे तो समय जाता है। हम एक भी करेक्टर पर काम करते हैं तो सीधा ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं और फिर जवाब देते हैं। ये काम वहाँ भी कीजिएगा एग्जामिनेशन हॉल में। सार्थक क्रम में, सार्थक क्रम में सजाना, treatment, diagnosis, doctor, discharge, bill. अच्छा, डॉक्टर के पास चलते हैं, वो डायग्नोसिस करेंगे, ट्रीटमेंट करेंगे। सबसे पहले, सबसे पहले डॉक्टर के पास चलते हैं, वो डायग्नोसिस करेंगे। रुकिएगा, डॉक्टर के पास गए, उन्होंने डायग्नोसिस किया, ट्रीटमेंट करेंगे तो हो जाएगा तीन दो एक, अच्छा एक में है, फिर वो डिस्चार्ज कर देंगे, छुट्टी कर देंगे, फिर जा कर के बिल बन जाएगा ये वाला। ओह सॉरी सॉरी सॉरी, तीन दो, ये वाला बी नंबर, ये गलत है, बी नंबर। एक सार्थक क्रम देना था, मीनिंगफुल ऑर्डर देना था, उसका कुछ अर्थ निकलना चाहिए अपनी भाषा में, ये करना था हम लोगों को। इसकी बात क्या करें, क्या कह रहा है? अच्छा, मौखिक बनाने की प्रणाली तो देखनी होगी हम लोगों को। हम कह रहे हैं ई को सी कह दिया, पाँच को तीन कह दिया, दो घटा दिया, हम भी बीस में दो घटा देंगे तो टी होगा कि नहीं? ये दोनों आंसर तो नहीं होगा, भगाइए इसको। लेकिन हम कह रहे हैं हम दूसरे करेक्टर की जांच क्यों करें, दोनों करेक्टर सेम है। हम थर्ड करेक्टर की जांच करेंगे, पी को क्यू का है, डायरेक्ट बोला है, तो सी को हम लोग भी डी को लेंगे, लेकिन मजा नहीं है। सोलह को सत्रह लिखा है, सिक्सटीन सेवनटीन, तो सी तो डी, थर्ड करेक्टर डी। ठहर जाइए। देखिए यही कह रहे हैं ना हम लोग, एक करेक्टर पर काम करें तो निश्चित तौर पर वहां जाकर बढ़ें, ताकि हो सकता है कि खतरनाक क्वेश्चन हो। अच्छा हम डायगोनल भी देखें क्या? नहीं नहीं, डायगोनल देखने की जरूरत है नहीं, है बड़ा खतरनाक, लेकिन नहीं। सबसे पहले पाँच में दो गया तो तीन आप देखेंगे भी वैकेंट जो हम लोगों को दिया है वैकेंट, तो पाँच इसको लिखा, तीन दो घटाया तो हम लोगों ने टी किया, टी दो जगह पर हमारा सेटिस्फाई भी कर रहा था। फिर तेरह को लिखा वो दस, दस माइनस तीन, तो हम एक सत्ताईस में तीन घटाएंगे तो चौबीस एक्स, ये भी सपोर्ट कर दिया टी एक्स टी एक्स। लेकिन यहाँ सोलह को लिखा है चौदह, हम्म ये गड़बड़ी, सोलह को लिखा चौदह माइनस टू किया, तीन को माइनस टू करेंगे तो ए हो जाएगा आपका जवाब ऑप्शन नंबर ए। आलम जी देख रहे थे क्या?
ऑप्शन नंबर ए था जवाब इसका। ये थोड़ा उलझाने की कोशिश किया था ये प्रश्न को, देखिएगा इसको ध्यान से। 140 आखिरी प्रश्न है, ये तो अभी अभी हम लोगों ने बनाया था, अभी जस्ट एक और और बनाते हैं भाई। प्रमोशन पहले थोड़े ना होगा, सबसे पहले इसको एक सार्थक क्रम देना है तो सबसे पहले तो हम लोग एप्लीकेशन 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 जमा कर देते हैं, दो नंबर सबसे पहले होगा। अब इन दोनों पर विचार कर लेंगे। एप्लीकेशन के बाद रिटन टेस्ट, हाँ जी four written test, written test हो गया। अब तो मेरिट लिस्ट में मेरिट लिस्ट सूची निकले, निकल गया। अब हम पास किए कि नहीं, पास करेंगे तो जॉब मिलेगा। हाँ जॉब मिल गया हमको। अब जॉब मिला, कुछ दिन काम किए, बढ़िया बढ़िया काम किए, पदोन्नति हुई, एक नंबर two four five three one, ये जवाब था आपका। ठीक है, चलिए पचास प्रश्नों को देख रहे थे, कई प्रश्नों में मज़ा, बड़ा मज़ा आया, लेकिन नहीं। मिलते हैं फिर कुछ मिनटों के बाद, कुछ सेकंडों के बाद आप देखेंगे एक अलग से फिर से पचास प्रश्नों की श्रेणी आपके पास मौजूद होगी। लड़ेंगे ऐसे ही इन प्रश्नों से भी। मिलिए फिर, धन्यवाद।